हेलो वेरी गुड इवनिंग मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? जल्दी से आ जाइए, फटाफट क्लास को ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि पूनम मैम क्लास में आ चुके हैं। जल्दी से आ जाइए फटाफट। आज हम पढ़ने वाले हैं समावयवता का लास्ट टॉपिक और सॉरी समावयवता और नामकरण का लास्ट टॉपिक। तो जल्दी से आ जाओ फटाफट, जटाजट जल्दी। देखिए मेरे बच्चे कितनी जल्दी आते हैं। आओ भाई सामने बोर्ड पर। सबसे पहले अपन पढ़ेंगे बेटा प्रतिस्थापी बेंजीन यौगिकों का नामकरण। सभी बच्चे बोर्ड पर देखेंगे, सभी बच्चे बोर्ड पर देखेंगे कि जब प्रतिस्थापी बेंजीन हो तो उस समय उनका नाम क्या होगा। देखो आईयूपीएसी नाम, ये प्रतिस्थापी है और ये सी एच थ्री, ठीक है। एक कार्बन है तो क्या लिखेंगे? मैथिल। क्या बोलेंगे बेटा? मैथिल। और ये क्या हो गया? बेंजीन। क्या हो गया? बेंजीन। हाँ या ना, जल्दी बताओ। मेथिल बेंजीन, हाँ या ना? किस किस को समझ आया किसका नाम मेथिल बेंजीन है? शिवम कह रहा है, शिवम पढ़ लो बेटा, इन सब में कुछ नहीं है। जल्दी बेटा फटाफट क्लास को शेयर करो राजा। प्रतिस्थापी बेंजीन यौगिकों के नामकरण के लिए प्रतिस्थापक के लिए प्रयुक्त उपसर्ग बेंजीन शब्द से पहले जोड़ दिया जाता है। सी एच थ्री एक कार्बन तो मेथिल, ये क्या है? प्रतिस्थापी, और ये क्या है? बेंजीन। क्लियर? अब इसका नाम देखो, मेथिल ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है तो क्या नाम होगा? एक कार्बन का एमी को क्या बोलते हैं बेटा? मेथिल। क्या बोलते हैं बेटा? मेथिल। तो क्या नाम होगा? मेथॉक्सी बेंजीन। हाँ या ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ क्या नाम हुआ? मेथॉक्सी बेंजीन। सबका क्लियर है? जल्दी बताओ, थोड़ा एक्सप्लेन करूं? ओके डन। इधर देखो, सामने बोर्ड पर देखो, यदि आपके पास कोई भी बेंजीन रिंग है और उस रिंग के ऊपर कोई भी कार्बन युक्त यौगिक लगा हुआ है, एक कार्बन है तो मेथ ही बोलेंगे ना भाई, हाँ या ना? और प्रतिस्थापी है तो क्या बोलेंगे? मेथिल, नाम के पीछे इल लग जाता है, हाँ या ना? लग जाता है ना? क्लियर है? तो अपन क्या बोलेंगे बेटा उसको, क्या बोलेंगे बेटा? अपन लिखेंगे क्या बेटा? चलें, हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो यहां पर आ गया क्या? मेथिल। हाँ या ना, जल्दी बताओ।
क्या आ गया बेटा? मेथिल। ठीक है, अब बेंजीन, तो बेंजीन को तो बेंजीन ही लिखोगे, तो क्या नाम पड़ गया बेटा? Methyl benzene. Priyanshu, now it is clear बेटा, हाँ या ना? बेटा मेथिल का हाँ सी एच थ्री होता है, बिल्कुल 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 सही जा रहे हो तुम। आवाज स्लो आ रही है? अरे आवाज स्लो कैसे आ रही है भाई? अब ठीक है, अब सही है, अब आवाज आ रही है, हाँ या ना? Methyl benzene, very good very good. अब दूसरे का नाम देखो बेटा, ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, ऑक्सीजन, तो इसे बोलते हैं क्या? मेथिल के साथ में क्या जुड़ा हुआ है? ऑक्सीजन, तो क्या बना नाम? मेथॉक्सी। क्या बना बेटा? मेथॉक्सी। और नीचे क्या है? बेंजीन, तो क्या नाम पड़ा? Methoxy benzene. It is clear, it is clear, it is clear बेटा? चले, ऑक्सीजन ये तो फॉर्मूला है बेटा, कोई भी फॉर्मूला है उसका नामकरण कैसे करते हैं? फॉर्मूला तो कहीं से भी आ सकता है राजा, कोई ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है, फॉर्मूला तो कहीं से भी आ सकता है। यस और नो? यस और नो? हाँ या ना? It is clear? हाँ बेटा, क्वेश्चन क्यों नहीं बताऊंगी, आप जो पूछो मैं वो बताऊंगी, बस आप पढ़ते रहो बेटा। अच्छा, सभी को दिखाई तो दे रहा है? सभी को दिखाई तो दे रहा है? सेकंड चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक लास्ट में पक्का, आज मैं जाने से पहले पक्का बताकर जाऊंगी। ओके, ये आठवां चैप्टर है बेटा। ओके डन बेटा, मेथॉक्सी लिखा है, मेथिल नहीं, मेथॉक्सी लिखा है राजा, मेथॉक्सी लिखा है मैंने। हर्षित क्लियर? थम्स अप भेजो। पूजा, मिश, प्रिंसी, सबका क्लियर है? Okay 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 okay, clear सबका, ओके डन। आ जाओ भाई। अब आता है एन एच टू, तो एन एच टू में क्या है? N H two amino, N H two क्या बोलते हैं? एमिनो। ये सब ध्यान में रखने हैं। एन ओ टू क्या बोलते हैं? नाइट्रो। हाँ या ना? हाँ या ना? यस और नो? क्लियर? कितनों को दिख रहा है? सबको क्लियर दिख रहा है क्या? हाँ या ना? जल्दी बताओ, सबको क्लियर दिख रहा है? थम्स अप भेज दो एक बारी, एक बारी जल्दी बेटा। ओके ओके डन, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है।
क्या बात है, पीछे का सारा पढ़ चुके हो, very good very good very good. चले आगे आओ। अगला है, कई प्रतिस्थापी बेंजीन यौगिक सामान्य नाम से जाने जाते हैं। जैसे आपने आईयूपीएसी नाम लिखा, आईयूपीएसी नाम लिखा बेटा, आईयूपीएसी, इसका आईयूपीएसी नाम क्या है? मेथिल, मेथिल बेंजीन। वहीं पर इसका रूढ़ नाम यानी प्रचलित नाम क्या है? जैसे तुम्हारा घर पर नाम क्या है? सोनू, पर स्कूल में नाम सौरभ है, तो प्रचलित नाम क्या हुआ? सोनू। घर में तो सब सोनू से ही जानेंगे ना, तो प्रचलित नाम क्या है? टोलुइन। क्या है बेटा? टोलुइन। यस और नो, जल्दी बताओ, यस और नो, हाँ या ना, जल्दी बताओ बेटा। सोनम कह रही है मैम श्रद्धा डर, सोनम गलत बात है ये, क्या कर रही हो तुम? चैप्टर वाइज क्वेश्चंस करवाऊं, एमसीक्यूज? ओके ओके ओके, जल्दी। आईयूपीएसी फुल फॉर्म प्रियांशु कल भी बताया था, याद हो तो। लव यू टू। चलो बेटा आ जाओ इधर। योगेश कह रहे हैं मैम मुझे आपसे मिलना है। बिल्कुल, पहले क्लास टॉप करो इलेवेंथ, उसके बाद मैं खुद आऊंगी आपसे। हाँ बेटा, ये बंद संरचना तो है पर इन सब में द्वितीय बंद है देखो, तो यहाँ पर ये साइक्लो नहीं लगाते। अगर केवल ऐसी संरचना होती तो साइक्लो लगाते। क्लियर? ऐसी संरचना में बेंजीन। ठीक है राजा, हाँ या ना, जल्दी बताओ। चलें बेटा, हाँ या ना? चलो जी, ओके डन, आ जाओ। अरे क्लास को शेयर करो भाई, क्या कर रहे हो तुम? जल्दी जल्दी क्लास को शेयर करो, जल्दी क्लास को शेयर करो फटाफट। कितने बच्चों ने क्लास को शेयर कर दिया? हाँ ये बिहार बोर्ड के बोर्ड के सारे बोर्ड के बच्चों के लिए भाई, बिहार ही नहीं सभी बोर्ड के बच्चों के लिए है ये। जल्दी जल्दी क्लास को शेयर करो। कर दिया?
ओके ओके ओके, डन। चलो भाई इधर देखो आगे। अब टॉपिक आता है समावयवता। सभी बच्चे ध्यान से पढ़ना, समावयवता से क्वेश्चन पक्का आएगा, टू मार्क्स का क्वेश्चन जरूर आएगा। सभी बच्चे ध्यान से पढ़ो। इधर देखो, ऑक्सीकरण अवस्था सब बताएँगे भाई लास्ट में, अभी नहीं, अभी नहीं बेटा, अभी नहीं। इधर देखो, समावयवता दो प्रकार की होती है, संरचनात्मक और त्रिविमीय। कितने प्रकार की होती है समावयवता? दो प्रकार की। कौन कौन सी? संरचनात्मक और त्रिविमीय। क्लियर? हाँ या ना? हाँ बेटे, हाँ योगेंद्र, योगेश पूछो। इधर देखो बेटा सामने बोर्ड पर सभी बच्चे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले श्रृंखला, स्थिति, क्रियात्मक समूह और मध्यावयवता, फिर है ज्यामिति समावयवता और फिर है क्या? प्रकाशिक समावयवता। प्रकाशिक समावयवता। क्लियर? हाँ या ना? हाँ या ना? चले बेटा। इधर सामने बोर्ड पर देखो तुम, तुम्हें नहीं पढ़ना, तुम्हें नहीं पढ़ना, तुम्हें नहीं पढ़ना, बस केवल किससे बातें कर रहे हो तुम भाई? अरे किससे बातें कर रहे हो? हाँ या ना? मेरा लिखा हुआ नहीं दिख रहा है? संरचनात्मक, त्रिविमीय, श्रृंखला, स्थिति, क्रियात्मक, मध्यावयवता, ज्यामिति, प्रकाशिक। हाँ या ना? हाँ या ना? मेरा नहीं दिख रहा है तुम्हें? जल्दी बताओ, यस और नो। ये Part-2 ही चल रहा है बेटा।
सारे बच्चे पा, टाइम पास कर रहे हैं तुम यहाँ बैठकर, पढ़ लो थोड़ा। इधर देखो फटाफट जल्दी से। आप देखो सबसे पहले, सबसे पहली समावयवता कौन सी है? पहली है आपकी कौन सी भाई? संरचनात्मक समावयवता। पहले तो समावयवता क्या होती है ये देखो, समावयवता क्या होती है, समावयवता का क्या अर्थ होता है, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे बोर्ड पर। समावयवता का अर्थ होता है जब, जब दो या दो से अधिक, अधिक यौगिक, यौगिक जिनके, जिनके क्या बेटा, जिनके अणुसूत्र तो क्या होते हैं, अणुसूत्र तो समान, लेकिन, लेकिन उनकी, उनके अणुओं की स्थितियाँ बदल जाती है, स्थितियाँ बदल जाती है, तो क्या कहते हैं उसे? तो उसे, तो उन यौगिकों को, उन यौगिकों को क्या कहते हैं बेटा? समावयवी। तथा यह गुण क्या कहलाता है? समावयवता कहलाता है। यस और नो जल्दी बताओ, हाँ या ना जल्दी बताओ। कितने बच्चों को समझ में आया जल्दी बताओ, हाँ या ना। क्लियर? समावयवता क्लियर सबका? इलेक्ट्रोड विभव बताओ, ये क्या पूछ रहे हो विनय तुम? दो इलेक्ट्रोड, एक इलेक्ट्रोड और विद्युत अपघटनीय पदार्थ के मध्य उत्पन्न विभव विद्युत अपघट्य पदार्थ, अ, इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है। बस एक इलेक्ट्रोड और इलेक्-, विद्युत अपघटनीय विलयन के बीच जो विभव उत्पन्न होता है उसे ही क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड विभव कहते हैं।
क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोड विभव, ठीक है? हाँ बिल्कुल, समावयवता सात छह सब होती है, मैं सातों बताऊंगी अभी। सुनो तुम इधर देखो, जल्दी लो किंग खान, फटाफट। क्लियर? Thumbs up. एकता, बात समझ में आई या नहीं? प्रिंस जल्दी। ओके डन। अब सबसे पहली आती है क्या बेटा? सबसे पहली आती है क्या? संरचनात्मक समावयवता। संरचनात्मक समावयवता क्या होती है? संरचनात्मक समावयवता बेटा बोर्ड पर ध्यान दो। जिन यौगिकों के क्या बेटा, जिनके अणुसूत्र तो क्या हो, अणुसूत्र समान और क्या भिन्न भिन्न हो, संरचना भिन्न भिन्न हो, संरचना भिन्न भिन्न हो। हाँ या ना? क्या कहलाती है? संरचनात्मक समावयवता कहलाती है। संरचनात्मक समावयवता कितना क्लियर? बेटा पढ़ाई कर लो, तुम्हारे जीवन में यही यही काम आनी है। रख हौसला, वो मंजर भी आएगा। क्या? रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। इसलिए थोड़ा सा धैर्य करके ये बात क्लियर हो गई। संरचनात्मक समावयवता किसे कहते हैं, कितनों क्लियर है? थम्स अप जल्दी। पढ़ने के मंत्र देंगे आपको, जल्दी जल्दी जल्दी। नन्ही सी चींटी जब दाना लेकर चलती है, नन्ही सी चींटी जब दाना लेकर चढ़ती है, चढ़ती है फिर गिरती है, चढ़ती है फिर गिरती है, और एक दिन क्या हो जाती है, बार बार प्रयास करने पर सफल हो जाती है।
चलें क्लियर? तो बार बार एक बार कोशिश करो, जब वो नन्ही चींटी प्रयास करने में सफल हो रही है तो तुम तो फिर भी मनुष्य हो, थोड़ी मेहनत करो भाई, थोड़ी मेहनत करो बेटा, थोड़ा मेहनत तो बनता है भाई, है ना। ये फालतू अनूप, ये लोग फालतू बातें करने आते हैं, इनको पढ़ना है ही नहीं। डेली लाइव आ रही हूं मैं, फिर भी नालायक पढ़ नहीं रहे हैं बस ये। इधर देखो सामने बोर्ड पर सभी बच्चे, संरचनात्मक समावयवता क्लियर? ओके डन। अब आओ भाई, संरचनात्मक में सबसे पहली कौन सी है? श्रृंखला समावयवता। बच्चों ध्यान दो, श्रृंखला समावयवता क्या होती है? श्रृंखला समावयवता क्या होती है? श्रृंखला समावयवता का मतलब क्या होता है कि कार्बन कार्बन की एक श्रृंखला है, हाँ या ना? कार्बन कार्बन की क्या है बेटा? सी एच थ्री, जैसे C four H ten, C H three, C H two, C H two, C H three, ठीक। श्रृंखला समावयवता में क्या होता है बेटा, ध्यान देना सभी बच्चे, इसमें शाखित, अशाखित, शाखित, अशाखित कंपाउंड किसमें बदल जाता है? शाखित। अशाखित और शाखित परस्पर कैसे हैं? श्रृंखला समावयवी हैं। कैसे हैं बेटा? श्रृंखला, जैसे C four H ten, C H three, C H two, C H two, C H three. अगर ये अशाखित है तो अब C H three, C H, C H three, C H three. बेटा क्या ये शाखित हो गया? हाँ या ना? क्या ये शाखित हो गया? देखो ये क्या है? अशाखित है। देखो ये सीधी लाइन है क्या? हाँ या ना? क्या ये सीधी लाइन है क्या? ये सीधी लाइन है, इसमें कोई श्रृंखला नहीं है, सीधी लाइन है देखो ये भी। लेकिन जैसे ही ये यूं हो गई तो क्या हो गया? शाखित। हाँ या ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ। कोई बात नहीं गेमिंग गुरु, बस पढ़ाई कर लो बेटा तुम। यस और नो, समझ में आया या नहीं, जल्दी बता दो फटाफट।
पता नहीं सिंपल बॉय इन लोगों के दिमाग में क्या घुसा हुआ है। कोई किसी को आई लव यू कह रहा है, तुम्हारा आई लव यू इतना सस्ता है क्या कि हर कोई खरीद रहा है? हैं? खुद को इतना सस्ता कैसा बना दिया? खुद को इतना, खुद को इतना वैल्यूएबल बना दो कि दूसरे वाले तुम्हारे बारे में सोचने से भी डरे, पर पढ़ते हो ही नहीं तुम। चलें बेटा, बात समझ आई या नहीं? जल्दी बताओ, हाँ या ना? इसके एग्जाम्पल सिखाती हूँ, देखो सामने बोर्ड पर। अब देखो आपके पास ऐसी कई श्रृंखलाएं हैं, अगर वो शाखित, देखो अगर आपके पास सी सिक्स एच ट्वेल्व है तो बताओ इसके कितने समावयवी बनेंगे, जल्दी बताओ। तो कैसे मालूम चलेगा? ध्यान करो, समावयवी देखो, श्रृंखला समावयवी एक दो तीन चार पांच और छह, एक दो तीन चार पांच और छह, हाँ या ना? एक और दो, ठीक है, हाँ या ना? चलें इधर देखो, फिर एक दो तीन चार पांच और छह, सही है? एक दो तीन चार पांच और छह, हाँ या ना? जल्दी बताओ कितने समावयवी बन गए? एक दो तीन और चार, हाँ या ना? सबका क्लियर? जल्दी बताओ, जल्दी, सबको क्लियर हुआ, हाँ या ना? ओके ओके ओके, जल्दी देखो भाई सामने बोर्ड पर। <clears throat> चलें बेटा, बस बातें कर लो तुम, बातें कर लो, तुम्हें नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ना तुमको इतना। देखो अगर छह कार्बन की श्रृंखला है तो उसके कितने समावयवी बन रहे हैं? चार। देखो बेटा सामने बोर्ड पर, योगेश मैडम के लिए तो सब बच्चे तुम लोग बहुत प्यारे हो बेटा, हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं। ये तीन शब्द थोड़ी बताएंगे, हमारा प्यार इतना कम थोड़ी है भाई कि तीन शब्दों से व्यक्त हो जाए। हमारा प्यार तो अनंत है, अनंत है, जिसे मापा नहीं जा सकता है।
चलें बेटा, ओके डन, आ जाओ। अब चलते हैं अगला श्रृंखला के बाद में आता है दूसरा स्थिति समावयवता। क्या आता है बेटा? स्थिति समावयवता। स्थिति समावयवता का मतलब क्या होता है? सामने बोर्ड पर देखो सभी बच्चे, बोर्ड पर देखो। स्थिति समावयवता का क्या मतलब होता है? जब द्वियाबंध या त्रियाबंध की स्थिति बदलती है तो उन्हें क्या कहते हैं? स्थिति समावयवता। स्थिति जब क्या हो जाती है? बदल जाती है। हाँ या ना? बात समझ आ रही है? यस और नो? क्लियर? ओके डन। आ जाओ भाई। C H three C H double bond C H C H two C H three. देखो बेटा, एक दो, द्वितीय बंध कितने नंबर पर है? दो पर। अब यदि ये हो जाए C H three C H two C H double bond C H two C H double bond C H three, अब कितने नंबर पर है? एक नंबर पर। हाँ या ना? अब कितने पर है? एक नंबर पर। तो किसकी स्थिति बदल गई बेटा? द्वितीय बंध की। यहाँ पर दो नंबर पे था, अब एक नंबर पर है। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ राजा, यस और नो? जल्दी जल्दी जल्दी। अरे जल्दी बताओ बच्चों, तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें पढ़ने के लिए भेजते हैं यहाँ और तुम यहाँ आके बातें करते हो। ऐसे नहीं करो राजा, पैसे लग रहे हैं। तुम्हारे पेरेंट्स तुम्हें बहुत मुश्किल से पढ़ाते हैं, पता है? पता है तुम्हें एक महीने का रिचार्ज कितने पैसे लगते हैं उसमें, पता है? एक महीने के रिचार्ज में तुम्हें पता है? तुम्हारे फादर को पूछो उसकी कीमत, जो सुबह जाते हैं शाम को आते हैं तुम्हारे लिए, पूरे दिन वो कमाते हैं किसके लिए? तुम बच्चों के लिए। ये जो बोल रहे हैं ना कि फ्री है बेटा, ये जो फ्री करके रखा है ना, तो ये बात ध्यान कर लेना, ये फ्री वाले जो लोग हैं ना, उसकी कीमत तुम बहुत बड़ी चुकाते हो। बताऊं कैसे? बताऊं कैसे? अभी रिसेंट क्या न्यूज चल रहा है टीवी में, क्या चल रहा है अभी? हैं?
तुम्हें पता है ना अभी कौन सी मूवी सबसे अच्छी चल रही है, कौन सी नई मूवी आई है अभी, कौन सी आई है पता है? कौन सी मूवी आई है अभी नहीं बताओ, कौन सी मूवी नहीं आई है? तुम्हें सारे मूवीज के नाम पता है, तुम्हें सारे गेमों के नाम पता है, यही कीमत चुका रहे हो तुम, पता है? फ्री नेट करके, फ्री नेट करने वाला तुम्हें बर्बाद कर रहा है, वो तुम्हारे जीवन से खेल रहे हैं वो लोग, पर तुम नहीं समझ रहे हो। तुम्हें लगता है कि चालीस रुपए में फ्री आ रहा है एक दिन का नेट तो यूज करो। अरे उस समय की कीमत तुम कितनी चुका रहे हो तुम्हें पता है? पता है तुम्हें? नहीं पता है। फ्री करके लोग तुम्हें क्या कर देते हैं, तुम्हारे जीवन को खत्म कर रहे हैं वो लोग। पर तुम्हारे माँ बाप जो इतना महँगाई से, इतनी मुश्किल से सुबह जाकर शाम को आते हैं, वो पूरे दिन काम करते हैं, पसीने में पूरे दिन मेहनत करते हैं, और शाम को आते हैं सोचते मेरा बच्चा पढ़ रहा होगा, उन्हें क्या पता ये बच्चा यहाँ पर क्या कर रहा है, यहाँ वो किसी को आई लव यू बोल रहा है, तुम कहाँ थी, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा था, ये सब। अरे हमारी तो नहीं, छोड़ो तुम, तुम तुम्हारे माँ बाप के लिए तो सोच लो, उनके तो हो जाओ, उनको तो सोचो, उनके बारे में तो सोचो। पीछे देखो तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए क्या कर रही है, पूरे दिन बेचारी तुम्हारे लिए कभी ये बनाती है वो बनाती है, मेरा बच्चा पढ़ रहा है, मेरा लाला पढ़ रहा है, पर लाला पढ़ नहीं रहा है, लाला यूट्यूब पे बकवास कर रहा है यहाँ पे बैठ के बस, और कुछ नहीं करता है, पता नहीं किस किस को आई लव यू कह रहे तुम, समझ ही नहीं आता है। समझ आई बात? तो अब बात नहीं करना। और मूवी देखो या किसी को आई लव यू बोलो तो अपने माँ को बोलना आज आई लव यू, अपनी मम्मी को बोलना आई लव यू जाकर। कभी बोला है अपनी माँ को आई लव यू? नहीं। माँ को आई लव यू कैसे बोलेंगे भाई, वो तो घर में है, घर में बैठी है वो तो, उनका क्यों बोलना है आई लव यू? जो डिजर्व करती है उन्हें कहो बेटा। वो माँ जो तुम्हारे लिए दिन रात मेहनत करती है उसके लिए कहो आई लव यू।
बस केवल और केवल टाइम पास कर लेते हो तुम। मेरे को मत सुनाओ यहाँ, कमेंट सेक्शन में नहीं चाहिए। आज मम्मी को गले लगाकर कहना, उनके पाँव दबाना कि मैं मम्मी तुम इतना हमारे लिए करती हो, मैं थोड़ी देर तुम्हारा हेल्प करता हूँ काम में। नहीं तुम्हें टाइम पास करने के लिए क्लास ही मिलता है। कम से कम तुम थोड़ा बहुत तो देखो कि तुम कर क्या रहे हो भाई, पढ़ाई करना है ना तुम्हें। इधर देखो, ये बात समझ में आई? स्थिति समावयवता कितना शॉर्ट में समझाया मैंने, कितना शॉर्ट में, कि जहां पर द्वितीय बंध और तृतीय बंध की स्थितियां बदल जाती है। ऐसा तुम्हारे स्कूल में भी नहीं पढ़ाया जाता है। पर कम से कम अपनी मम्मी पापा के लिए तो पढ़ लो तुम, जिंदगी तुम्हारी संवरेगी बेटा, हमारा कुछ नहीं जाना। हमारी तो जिंदगी बन गई, हमने बना ली, अब बारी तुम्हारी है। तुम कितना पढ़ते हो, तुम कितना करते हो तुम्हारे पेरेंट्स के लिए, ये मैटर करता है। हम लोग क्या बेटा, हम लोग क्या करेंगे, एक घंटा पढ़ाएंगे, तुम पढ़ोगे तो ठीक, नहीं तो पढ़ोगे तो ठीक। बेचारे पेरेंट्स को देखो, वो मम्मी चूल्हे के पास बैठकर तप रही है, तब वो खाना बनता है। ये शुभम देखो, इतना कहने के बाद भी बच्चों में शर्म तो पता ही नहीं कहाँ गई। अभी भी पूछ रहा है कि तुम इसको जानती हो, उसको जानती हो। बेचारी छोरियां तो फिर भी पढ़ती है, ये लड़के हैं जो इनको इधर उधर चाहिए होता है कुछ ना कुछ। नालायक। जल्दी करो अभी, ये बात सबको समझ में आई? थम्स अप भेजो, समझ में आया सामने बोर्ड पर? ओके डन, चलो आगे। अब आती है अगली समावयवता बेटा, तीसरी कौन सी? क्रियात्मक समूह समावयवता। बेटा क्रियात्मक समूह समावयवता क्या होती है? क्रियात्मक समूह समावयवता क्या होती है बेटा? क्रियात्मक समूह समावयवता सभी बोर्ड पर देखेंगे तो फिर पढ़ो ना। मैं तो कह रही हूं कि एक पेरेंट्स के लिए या हम टीचर्स के लिए, कहने को तो हमारा हार्ट एक है, पर फिर भी हमें दो जगह होना पड़ता है, भैया और बहन दोनों के लिए।
भैया और बहन दोनों के लिए हमें होना पड़ता है ना, वैसे ही पेरेंट्स की स्थिति है, उन्हें कह दे कि तुम्हारा कौन सा हाथ तुम्हें प्यारा, दोनों हाथ प्यारे नहीं है, एक हाथ मेरा लड़का और एक हाथ लड़की है, और अभी मुझे पूछे कि तुम्हें कौन सा हाथ प्यारा है, तो दोनों हाथ प्यारे हैं मेरे को तो। हाँ या ना? हाँ या ना? से यस और नो। तो बुरा कोई नहीं है, पर तुम पढ़ते नहीं हो ना, इसलिए मुझे गुस्सा आ रहा है तुम लोगों पर। कम से कम थोड़ा रिस्पेक्ट कर लो बेटा। इधर देखो सामने, क्रियात्मक समूह का मतलब यदि आपके पास OH है, CHO है, C डबल बॉन्ड O है, अगर ये ग्रुप आपस में ही इंटरचेंज हो जाते हैं, यानी फॉर एग्जाम्पल जैसे बेटा समावयवता क्या होती है, क्रियात्मक समूह समावयवता का मतलब होता है क्रियात्मक समूह का, क्रियात्मक समूह का आपस में, आपस में क्या करना बेटा, आपस में बदलना। कैसे, कैसे बदलते हैं आपस में? सामने बोर्ड पर देखो, सामने बोर्ड पर देखो, सामने बोर्ड पर जल्दी देखो। अगर आपके पास C H three C H two O H है, तो यहाँ देखो बेटा, अगर ये एच यहाँ आ जाता है तो ये क्या बन गया, C H three O C H three. Alcohol किसमें बदल गया बेटा, ईथर में। हाँ या ना? एल्कोहल किसमें बदल गया बेटा, ईथर में। हाँ या ना? इस प्रकार क्रियात्मक समूह बदल गए, हाँ या ना? जल्दी बोलो, हाँ या ना बेटा? बात समझ में आई? बात क्लियर हुई बेटा कि जब क्रियात्मक समूह ही बदल जाते हैं, एल्कोहल किसमें कन्वर्ट हो गया? एल्कोहल कन्वर्ट हो गया ईथर में, यानी OH जो क्रियात्मक समूह था वो ईथर में कन्वर्ट हो गया। Clear? Vinay, Kishan, Arvind, Yogesh, done, very good बेटा, thank you so much, thank you. तभी तो मैं ऐसे तो नहीं कहती तुम मेरे जान हो, ऐसे तो नहीं कहती मैं अपना आप लोगों को। पहले पढ़ो तो अपने आप पीडीएफ तुम्हारे पास आ जाएगा चलकर, you don't worry. Clear? Okay done. अगला देखो, अगली समावयवता क्या है भाई? अगली समावयवता क्या है भाई? अच्छा एक एग्जाम्पल खुद करके दिखाओ मुझे सभी बच्चे। <clears throat> मध्यावयवता, मध्यावयवता, मध्यावयवता क्या होती है बेटा? मध्यावयवता क्या होती है? जिसमें क्रियात्मक समूह की स्थिति बदलती है। क्रियात्मक समूह की क्या बदलती है बेटा? स्थिति बदलती है। क्या बदलती है राजा? स्थिति। क्रियात्मक समूह की क्या बदल जाती है बेटा? स्थिति बदल जाती है। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ, यस और नो। हाँ या ना? क्रियात्मक समूह नहीं बदलता, उसकी स्थिति बदल जाती है। जैसे मैं क्रियात्मक समूह हूं, मैं यहां खड़ी हूं, दूसरे वाले में मैं यहां खड़ी हूं, मेरी स्थिति बदली क्या? हाँ या ना? मेरी स्थिति बदली क्या? बदली ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ। क्लियर? तो यही क्या होती है? मध्यावयवता। जैसे for example C H three C H two C double bond O C H two C H three, ये कितने नंबर पर है? एक, दो और तीन। तो अब C H three C double bond O C H two C H two C H three कितने नंबर पर है? दो। हाँ या ना? हाँ या ना? अरे गजब बेइज्जती है, गजब बेइज्जती है, फिर भी तुम नहीं सुधर रहे हो। सुधर जाओ यार, सुधर जाओ। तुम, तुम्हारा जीवन तुम्हें ही संवारना है बेटा, तुम्हारे ही हाथ में है, तुम्हारे ही हाथ में है कि तुम्हें सोना चाहिए या लोहा, हीरा चाहिए या हीरा चाहिए या लोहा। पर नहीं पढ़ोगे तो नहीं पढ़ोगे, क्या कर सकते हैं। हाँ सुनाओ भाई, कृष्णा की दीवानी। ब्लॉक करने से नहीं होता बेटे, मन में एक उमंग होनी चाहिए, एक जोश होना चाहिए कि नहीं हम तो पढ़ेंगे चाहे कुछ हो जाए। पर नहीं भाई। Abhishek crystal clear, okay done. मैं सबको बोल चुकी हूँ राजा, इससे ज्यादा क्या बोले बताओ। सामने बोर्ड पर क्लियर, ओके डन। चलो आगे, अब आती है लास्ट, अगली है त्रिविमीय समावयवता। त्रिविमीय समावयवता, त्रिविमीय समावयवता क्या होती है बेटे? क्या होती है त्रिविमीय समावयवता? जल्दी बताओ। त्रिविमीय समावयवता होती है जिसमें अणुओं की आकाशीय स्थिति थ्री डी सिस्टम, आकाशीय स्थिति बदल जाती है, स्थिति बदल जाती है। क्लियर है? हाँ या ना? चले, जैसे ये दो प्रकार की है, ज्यामिति समावयवता और क्या प्रकाशीय समावयवता। ज्यामिति समावयवता हमेशा किसमें हो? देखो बेटा, C H three C double bond C H three H H, द्विबंध युक्त यौगिकों में होती है। क्यों? क्योंकि ये घूम नहीं सकते हैं, रोटेट नहीं होते, इसलिए अब इनको ऐसे दिखाओ, दोनों समान समूह है, समान दिशा में सिस या समपक्ष, विपरीत दिशा में विपक्ष। क्लियर? हाँ या ना? यस और नो? चलें, ओके ओके ओके। अगली है प्रकाशिक समावयवता, जिसमें मिरर इमेज। आपके दोनों हाथ, आपके दोनों हाथ देखो क्या है, एक दूसरे के सामने मिरर इमेज है क्या? हाँ या ना? आपके दोनों हाथ, दोनों हाथ कैसे हैं? एक दूसरे के मिरर इमेज है क्या? जल्दी बताओ, यस और नो। बात समझ आई या नहीं? क्लियर? हाँ या ना? है ना? बस यही प्रकाशिक समावयवता होती है। क्लियर है सबका? सबका क्लियर है? ओके डन। चलिए जी बच्चों, अब चलते हैं। आज की क्लास तो इतनी बहुत समझ में आ गई सबको। सबसे पहले सहसंयोजक जो बंध है उसका विदलन कैसे होता है वो जानने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि सहसंयोजक बंध क्या होता है, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड क्या होता है। सभी बच्चे ध्यान देंगे। जैसे आपके पास दो एटम है ए और बी, हाँ या ना? और जब भी कोई एक बंध बनता है तो एक बंध में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? जल्दी बोलिए, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं एक बंध में? कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं बेटा? जल्दी बताओ। किंग खान, जल्दी। नेचुरल साइडर सिंह, कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं?
एक बंध में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? दो। सही बात है, हाँ या ना? सही है। जैसे आप अपने दोस्त से हाथ मिलाते हैं, एक अपना हाथ मिलाते हैं तो वो भी अपना एक हाथ मिलाता है, दोनों का एक एक हाथ, यानी कहने को तो दो हैं लेकिन दोनों का एक एक है, हाँ या ना? दोनों का क्या है? वन वन हैंड है, हाँ या ना? वैसे ही एक बंध में कितने इलेक्ट्रॉन है राजा? दो इलेक्ट्रॉन है, और दोनों इलेक्ट्रॉन में एक इलेक्ट्रॉन किसका है? ए का, और एक इलेक्ट्रॉन किसका है? बी का। हाँ या ना? हाँ या ना? यस और नो? तो जब बेटा, जब इलेक्ट्रॉन, ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन है, अब ये बंध टूटता है तो उसे हम दो भागों में बांट रहे हैं। ये बंध कितने भागों में टूटता है? दो भागों में। सहसंयोजक बंध जब टूटता है तो दो भागों में बंट जाता है। कितना विखंडन होता है? एक होता है समांश, <clears throat> क्या होता है राजा? समांश विखंडन, और दूसरा होता है विषमांश विखंडन। क्या होता है? विषमांश विखंडन। यस और नो? समांश विखंडन समझ में आता है? विषमांश शब्द समझ में आता है? हाँ या ना? बताओ जल्दी। समांश विखंडन किसे कहते हैं? जल्दी से बताओ। <clears throat> समांश विखंडन किसे कहते हैं बेटा? हिमांशु जल्दी से बताओ, जल्दी जल्दी। <clears throat> सहसंयोजक बंध क्या होता है? ऐसा बंध जिसमें दोनों परमाणु के इलेक्ट्रॉन साझा करते हैं। क्या करते हैं? दोनों परमाणुओं के इलेक्ट्रॉन साझा करते हैं, अपने इलेक्ट्रॉनों का साझा करते हैं, तो बंध क्या कहलाता है? सहसंयोजक बंध। अब जब ये टूटता है तो कैसे टूटेगा? दो तरीके से। एक तो आता है समांश और दूसरा आता है राजा विषमांश। समांश विखंडन क्या होता है? समांश विखंडन क्या होता है? जैसे आपने और आपके दोस्त ने क्या किया, एक शॉप खोली, ठीक है, आपने पचास, आपने आधे रुपए आपने लगाए, आधे उसने लगाए, लगा दिए, यानी आपने क्या कर लिया, साझा कर लिया, और आप दोनों के बीच कौन सा बंध है? सहसंयोजक बंध, ठीक। अब आप दोनों दोस्त बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो जो भी प्रॉफिट हुआ आधा आधा ले लिया, यानी कि जो भी प्रॉफिट हुआ तो आधा आधा लिया, तो क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन किसने ले लिया, अपना एक इलेक्ट्रॉन इसने ले लिया और बी ने भी अपना इलेक्ट्रॉन ले लिया। जब कोई भी इलेक्ट्रॉन, जब भी कोई बंध टूटता है और उसमें बराबर इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो ऐसे विखंडन को क्या कहते हैं? समांश विखंडन। क्या कहते हैं बेटा? समांश विखंडन। जब क्या होता है, दोनों परमाणु अपने अपने इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं तो इनके बीच में क्या आ जाता है, इस तरह से इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं। यानी इन इलेक्ट्रॉनों को क्या कहते हैं? मुक्त मूलक। क्या कहते हैं राजा? मुक्त मूलक। यहाँ तक क्लियर? हाँ या ना? जल्दी बोलो, हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। जब ये क्या होते हैं, बराबर टूटता है ये बंध, जब क्या होता है, समान इलेक्ट्रॉनों का बंटवारा कर देता है। दो रुपए को एक एक रुपया दोनों भाई ने ले लिया तो समांश विखंडन। वहीं पर यदि आपका दोस्त गद्दार निकला, आपके साथ दोस्त ने धोखा कर दिया, आपके दोस्त ने आपके साथ धोखा कर दिया, यानी कि जब आपने पार्टनरशिप की तब तो आधा आधा पैसा लगाया, लेकिन जब आपने, जब आपको फायदा हुआ तो दोस्त निकला गद्दार और उसने क्या कर दिया बेटे, उसने दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर के आपको कंगाल कर दिया। क्या कर दिया? कंगाल कर दिया। तो खुद के पास तो इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गए और हमारे पास क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई। हाँ या ना? <clears throat> हाँ या ना? तो जल्दी से बताओ, तो इस प्रकार के विखंडन को क्या कहते हैं? जब इलेक्ट्रॉनों का पूर्ण स्थानांतरण एक के पास ही हो जाता है तो उसे क्या कहते हैं? विषमांश विखंडन कहते हैं। क्या कहते हैं राजा? जल्दी जल्दी बताओ, हाँ या ना? हाँ या ना? क्या कहते हैं? विषमांश विखंडन। कितने बच्चों को क्लियर हुआ समांश और विषमांश विखंडन? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, <clears throat> जल्दी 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 बताओ बेटा। हाँ, गद्दार होते हैं ना कुछ लोग, तो वो आपको क्या कर दिए, अलग कर दिए। तो इसने अपने इलेक्ट्रॉन ले लिए और इसने क्या कर दिया, विषमांश विखंडन कर दिया। सभी बच्चों को बात समझ में आ गई, हाँ या ना? योगेश बोलो बेटा, क्या सुना रहे हो? All doubt is clear Himanshu, okay done. सबका क्लियर, हाँ या ना? चलिए ओके डन, ओके ओके।
चलिए जी, चलिए चलिए बच्चों, ये सबको क्लियर होना ही चाहिए, ये सबको क्लियर होना ही चाहिए। समांश विखंडन क्लियर, विषमांश क्लियर। अब आते हैं हम आगे, अब बढ़ते हैं हम कि आपने सहसंयोजक बंध बंद पढ़ लिया, अब बंध टूटता है तो किसकी वजह से टूटता है? अच्छा सोचो, आप और आपका दोस्त बहुत अच्छे बंध बॉन्ड बना रहे हैं, है ना, दोनों के बीच बहुत अच्छा बॉन्ड है, लेकिन जब कोई तीसरा आ जाता है तो वो बॉन्ड क्या हो जाता है? टूट जाता है। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ। यानी जो सहसंयोजक बंध है, सहसंयोजक बंध है वो किससे टूटता है? तो टूटने के लिए बताया गया कि यहाँ पर क्या होगा, सहसंयोजक बंध क्या होगा बेटा? बंध टूटेगा। और ये बंध टूटेगा किससे? किसी आक्रमणकारी अभिकर्मक से। किससे बेटा? आक्रमणकारी अभिकर्मक से। हाँ या ना? आक्रमणकारी अभिकर्मक से। यस और नो? हाँ या ना? किसी तीसरे व्यक्ति के आने से क्या हो जाता है? बंध टूट जाता है। हाँ या ना? क्या बात है बेटा, बिल्कुल। जो बच्चा ट्वेल्थ में है वो भी आज रुक जाना, उसके लिए आज की क्लास साबित होने वाली है बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आज की क्लास। तो लास्ट तक जुड़े रहना भाई, जुड़े रहना लास्ट तक। वेरी गुड इल्तुतमिश, पूरी क्लास देखना भाई। सहसंयोजक बंध को तोड़ना है तो कैसे टूटेगा? आक्रमणकारी अभिकर्मक। हाँ या ना? तो देखो, अगर कोई दो दोस्त हैं, अब सुन लो सभी बच्चे अच्छे से, जैसे प्राची है और प्राची किसी को दोस्त बना रही है, है ना, प्राची है और प्राची से कोई भी नेहा है वो उसकी दोस्त बन गई, दोनों दोस्त हैं, लेकिन उनका बॉन्ड अब क्या है, कोई तीसरा आ गया, ठीक है, कोई तीसरा आ गया, यानी कोई भी निकिता आ गई तीसरी लड़की, और उन्होंने उन दोनों के बीच में झगड़ा करा दिया, राइट। अब वो निकिता कैसी है, उसका करेक्टर कैसा है, वो उनके बॉन्ड को कैसे तोड़ रही है, तो उस निकिता को क्या नाम दिया? आक्रमणकारी अभिकर्मक। वो निकिता कौन है? आक्रमणकारी अभिकर्मक, जो क्या कर रही है, प्राची और नेहा के बीच का बंध तोड़ रही है। ये रही प्राची, ये रही प्राची, ठीक है, और ये रही नेहा। देखो ये प्राची और ये कौन है, ये नेहा है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में बॉन्ड बहुत ही बहुत इंटरेस्टिंग बॉन्ड है दोनों के बीच में, ठीक है। लेकिन अब इनके बीच में आ गए कौन?
कौन आ गई इनके बीच में? अभी मैंने किसका नाम लिया था भाई? सोनम। मान लो ये सोनम आ गई। अब ये सोनम आ गई गुस्से से, आ गई सोनम गुस्से से आ गई। सोनम गुस्से में आकर के क्या करवा रही है? अब इनके बीच झगड़ा करवा रही है और कह रही तोड़ो ये बंद। तो आ ये सोनम कौन है? आक्रमणकारी। हाँ या ना? हाँ या ना? प्राची है या सोनम जो भी है, चलो प्राची है। ये प्राची है, ये नेहा है, और ये क्या है भाई? ये कौन है? ये प्राची है, ये नेहा है, ये कौन है? सोनम है। सोनम सोनम सोनम, प्राची तो ये रही। ठीक है, बात समझ में आ गई? ये क्या है? सोनम है। ठीक है, अब समझ में आ गया। तो सोनम क्या हो गई? आक्रमणकारी अभिकर्मक, जिसकी वजह से क्या हो रहे हैं? जिसकी वजह से क्या हो रहे हैं बेटा? जिसकी वजह से क्या है बेटा? जल्दी बताओ, क्या हो गया? बंद टूट गया। बात समझ में आई? हाँ या ना? अच्छा लगा या नहीं? बात समझ आई नहीं? ये बताओ तुम, सोनम हो, प्राची हो, कोई भी हो, तुम्हें बात समझ आई कि नहीं है? तुम्हें आक्रमणकारी अभिकर्मक समझ में आया या नहीं? हाँ या ना? जल्दी जल्दी जल्दी, यस और नो। बहुत अच्छा लग रहा है। ओके ओके ओके, <clears throat> yes और नो जल्दी बताओ, आपको ये बात समझ में आई या नहीं? ओके ओके, सबको क्लियर? सबको क्लियर? जल्दी बताओ। ओके ठीक है, अब इधर आओ, अब चलते हैं आगे। अब ये आक्रमणकारी यानी अब ये सोनम जो झगड़ा करा रही है वो कैसी है? वो कैसी है? या तो वो इनको क्या कर रही है, भड़का रही है, या फिर इनमें दोनों में से कोई इसको भड़का रहा है। हाँ या ना? दो ही काम हो सकते हैं, या तो सोनम नेहा और प्राची को भड़का रही है, या फिर नेहा और प्राची सोनम को भड़का रही है। हाँ या ना? दोनों में से एक ही काम हो सकता है। यस और नो जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बेटा, यस और नो, सही है ना? तो ऐसा हुआ तो ये जो आक्रमणकारी अभिकर्मक होते हैं बेटा, ये कितने तरह के होते हैं? दो तरह के होते हैं। आक्रमणकारी अभिकर्मक कितने प्रकार के होते हैं बेटे? जल्दी बताओ। आक्रमणकारी अभिकर्मक, अभिकर्मक कितने प्रकार के होते हैं राजा? दो प्रकार के होते हैं। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ, हाँ या ना? हाँ या ना बेटा, जल्दी बताओ। <clears throat> अच्छा लगा या नहीं? कितने बच्चों को अच्छा लगा? थम्स अप बताओ जल्दी जल्दी जल्दी। समझ आ गया जी, बिल्कुल नेहा रावत को समझ में आ गया है ना बेटा, बिल्कुल नेहा। तो अब देखो बेटा, तो आक्रमणकारी अभिकर्मक एक तो होता है क्या, इलेक्ट्रॉन स्नेही, और एक होता है नाभिक स्नेही। हाँ या ना? जल्दी बताओ, हाँ या ना? इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रॉन स्नेही यानी क्या होगा? ग्रहण करने वाला, ग्रहण करने वाला, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने वाला, हाँ या ना? यानी कि प्राची और नेहा सोनम को भड़का रही है, सही है? प्राची और नेहा क्या कर रही है? सोनम को भड़का रही है। तो ये क्या हुआ? इलेक्ट्रॉन स्नेही, जो इलेक्ट्रॉन क्या करता है? आकर्षित करता है। हाँ या ना बेटे? अब नहीं भूलोगे तुम, आज के बाद इलेक्ट्रॉन स्नेही और नाभिक स्नेही तुम्हें नींद में भी पूछेगा ना कोई तो भी तुम बता दोगे, तो भी तुम नहीं रुकोगे, तब भी तुम कहोगे हमें पता है क्योंकि पूनम मैम ने पढ़ाया है कि इलेक्ट्रॉन स्नेही कौन होता है। हाँ या ना? जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, या यूं सोच लेना कि जो क्या कर रहा है, जो क्या कर रहा है, जिसमें नेहा और सोनम क्या, नेहा और प्राची क्या कर रहे हैं? सोनम को भड़का रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर नाभिक स्नेही क्या होते हैं बेटा? नाभिक स्नेही होते हैं जो इलेक्ट्रॉन का प्रतिकर्षण करते हैं, हाँ या ना? जो पॉजिटिव चार्ज को क्या करते हैं? आकर्षित करते हैं, या फिर इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं? दूर करते हैं। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ। <clears throat> हाँ या ना बेटा? आज के बाद आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं हो सकता। आज के बाद आपको कभी भी कंफ्यूजन, यहाँ पर क्या हो रहा है? यहाँ पर सोनम को कौन भड़का रहा है? प्राची और नेहा। और यहाँ पर सोनम क्या कर रही है? सोनम भड़का रही है किसको? प्राची और नेहा को। हाँ या ना? यानी आक्रमणकारी ग्रह, जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है वो इलेक्ट्रॉन्स नहीं, जो इलेक्ट्रॉन का दान करता है वो नाभिक स्नेही। हाँ या ना? हाँ या ना? क्या बात है अनुज, वेरी गुड। हाँ लेकिन दूर है। हाँ या ना? जल्दी बताओ। नेहा, इल्तुतमिश, प्राची, जल्दी बताओ बेटे। देखो राजा, मैं केवल एक मजाक के रूप में आप लोगों को समझा रही हूँ ताकि मेरे बच्चों को, कहते हैं ना, खेल खेल में सीखो, वही मैं कोशिश कर रही हूँ, है ना। तो ऐसा कुछ नहीं है मेरा बच्चा, सब अच्छे हैं आप, सब मेरे दिल के टुकड़े हैं आप, है ना। तो वो, वो कौन सा है?
गाना है ना एक, लड़कियों के लिए भी है, मुझे याद नहीं आ रहा है, है ना, लड़कों के लिए तो मैं गाती हूँ ना, चंदा है तू मेरा सूरज है तू। अब लड़कियों के लिए भी है, है ना, लड़कियों के लिए भी है। अब वो कौन सा गाना है जरा बताओ भाई फटाफट। <clears throat> तनुजा क्या बात है, क्लियर है या नहीं? No no Sonam, you are the soul of my heart, soul of my heart बेटा। ओके ओके चलें हैं, जल्दी जल्दी जल्दी। वो कहते हैं ना, कौन कहता है कि चिराग, चिरागों से ही रोशनी होती है? कौन कहता है कि चिरागों से ही रोशनी होती है? कोई हमसे पूछो, हमारे घर की बेटियाँ भी कोई चिराग से कम है क्या? हैं? कोई हमसे पूछो कि हमारी बेटियाँ जो हैं वो चिरागों से कम है क्या? तो बेटियों से भी क्या होती है? चिरागों की तरह रोशनी होती है। तो प्राची हो, चाहे नेहा हो, चाहे सोनम हो, मेरी सब, मेरे क्या है? Soul of my heart, right. चलो भाई चले, बात समझ आई या नहीं? बोलो जी बोलो जल्दी से। ओके सोनम, नेहा, प्राची, समझ में आया बेटे सबको? हाँ या ना? जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी जल्दी। Okay thank you so much. नहीं नहीं निकिता, कैसे भूल सकते हैं हम आपको? जल्दी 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 बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। Okay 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 done. चलें, सबको क्लियर? अच्छा, मेरी कोशिश सफल होगी। Very good very good. Oh thank you, thank you so much, thank you. ठीक है, समझ में आ गया सोनम, क्लियर हो गई? हाँ चलो अब ए और बी बता देते हैं ना। ए और बी के बीच में बहुत अच्छी दोस्ती थी, सी ने उनके बीच में झगड़ा करा दिया तो सी हो गया आक्रमणकारी अभिकर्मक। अब ये जो सी है ये या तो क्या कर रहा है, ए और बी इसको भड़का रहे हैं, हाँ या ना? ए और बी क्या कर रहे हैं भाई? ए और बी क्या कर रहे हैं? ए और बी सी को भड़का रहे हैं, तब तो ये इलेक्ट्रॉन्स नहीं। और यदि क्या हो रहा है, यदि ए और बी को यदि सी भड़का रहा है तो ये क्या है राजा, तो ये क्या है, नाभिक स्नेही। हाँ या ना, हाँ या ना? <clears throat> जल्दी जल्दी जल्दी, सबको क्लियर? सबको ओके डन। आ जाओ, अब आ जाओ, आगे चलते हैं, चलें जी। ओके डन, वेरी गुड। चलिए, इलेक्ट्रॉन्स नहीं, नाभिक नहीं, कौन कौन से होते हैं? सभी बच्चे नाम लिख लो, सभी बच्चे नाम लिख लो। इलेक्ट्रॉन्स नहीं का नाम लिखो, H plus, H three O plus, C L plus, C H three plus, N O two plus, ठीक है, बी एफ थ्री प्लस। वैसे ही नाभिक स्नेही के लिए लिखो, नाभिक स्नेही कौन कौन से होते हैं? X minus, O H minus, C N minus, R C O O minus, N H three, H two O. ये सब क्या है बेटा? नाभिक स्नेही, इलेक्ट्रॉन्स नहीं। हाँ या ना? जल्दी बताओ, यस और नो, यस और नो, जल्दी बताओ। Thank you so much Tanuja, thank you बेटे। क्लियर बेटा? इलेक्ट्रॉन्स नहीं, नाभिक नहीं, कितनों का क्लियर है? इलेक्ट्रॉन्स नहीं, नाभिक नहीं, कितनों का क्लियर है? हम आपके हैं कौन? पता नहीं भाई कौन हो तुम हमारे, लेकिन तुम यहाँ पढ़ो। काजल, सचिन, खुशी, प्रिंस, नेहा, तनुजा, अभिषेक पंडित, निकिता, हम आपके हैं कौन? तो ये तुम पूछोगे तुम्हें समझ में कैसे आएगा गोपाला? चलो जी, सबका क्लियर है। चलो जी, ओके ओके, चलें आइए। ये सबने उतार लिया? जल्दी बताओ। ये, ये राजकुमार राजपति क्या है? प्रजापति है, मस्त है जान। ये किसकी जान की बातें कर रहा है? हैं? हैं ये हैं नालायक। जल्दी करो इधर। ओके निकिता जल्दी से साइड हो गई, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो। आ जाओ बेटा इधर। Manish, okay, thank you so much Yash. आ जाओ बेटा, ये क्लियर? अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या, जो बारहवीं में जब आप Organic Chemistry पढ़ते हैं उस समय आपको दिक्कतें करने वाले कुछ प्रभाव, तीन प्रभाव हैं। यानी कि सहसंयोजक बंध का जब विस्थापन विखंडन होता है, ध्यान देना, सहसंयोजक बंध का विदलन। बंध जब टूटता है तो क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों का विस्थापन होता है। हाँ या ना? इलेक्ट्रॉनों का जब विस्थापन होता है तो यह विस्थापन होने से क्या होता है? तो यहाँ पर तीन प्रभाव बताए गए हैं। कितने प्रभाव? तीन प्रभाव बेटा। पहला, प्रेरणिक प्रभाव, जिसे इंग्लिश में इंडक्टिव इफेक्ट भी कहते हैं। क्लियर? दूसरा होता है इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट, इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव। और तीसरा आता है अनुनाद प्रभाव। सभी बच्चे ध्यान से पढ़ लेना, सभी बच्चे ध्यान से पढ़ लेना कि जब भी कोई सहसंयोजक बंध टूटता है, यानी ए और बी के बीच जब बंध टूटता है तो इलेक्ट्रॉन का विस्थापन होता है। इलेक्ट्रॉन का क्या होता है? विस्थापन होता है। जब ये इलेक्ट्रॉन इधर या इधर जाते हैं तो कौन सा इफेक्ट काम करता है, किस कारण ये बंध टूटता है? तो बताया गया प्रेरणिक प्रभाव, इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव और अनुनाद प्रभाव। हाँ या ना? हाँ या ना? बात समझ में आई या नहीं? जल्दी बताओ बेटे, जल्दी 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 बेटा, बात समझ आई या नहीं? सबको या समझ में आ गई? Thank you. जल्दी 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 थम्स अप भेजो, थम्स अप बेटा। सोनम, मनीष, नेहा, जल्दी thumbs up. Okay okay okay, clear है, ओके डन। अब आओ भाई बच्चों, तो सबसे पहले आपको पढ़ना है प्रेरणिक प्रभाव। प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है बच्चों, ध्यान देना। प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है, इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, सभी बच्चे ध्यान देंगे। इंडक्टिव इफेक्ट क्या होता है, आज आपने जिसने आज पढ़ लिया तो यहाँ पर जितने भी क्रांति बैच के बच्चे हैं, जितने भी क्रांति बैच के बच्चे हैं, उनकी अब ऑर्गेनिक शुरू होने वाली है, तो वो बच्चे तो अब अलर्ट हो जाएं, क्योंकि आपको ये सब चीजें वहां पर बहुत काम आएगी। तो अभी तुम लोग तो कान खुले करो, तुम्हें बहुत क्लियर। इलेवेंथ के बच्चों की भी अब ऑर्गेनिक शुरू होनी है, तो तुम भी कान खुले कर लेना। थैंक यू भाई। चलें आ जाओ। तो प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है? प्रेरणिक प्रभाव क्या होता है? प्रेरणिक प्रभाव वो प्रभाव होता है जिसमें एकल बंध के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, एकल बंध के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो पूर्ण स्थानांतरित होते हैं, पूर्ण स्थानांतरित होते हैं। और यह प्रभाव क्या होता है? स्थायी प्रभाव होता है। क्या होता है बेटा? स्थायी प्रभाव होता है। स्थायी मतलब किसी आक्रमणकारी अभिकर्मक के आने और जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, इसलिए इंडक्टिव इफेक्ट को क्या कहते हैं? स्थायी प्रभाव कहते हैं। क्या कहते हैं? स्थायी प्रभाव कहते हैं। चलें, बात समझ आई? चलें बेटा, ओके डन। तो अब देखो पूर्ण स्थानांतरण, तो अब आता है प्रेरणिक प्रभाव दो प्रकार का होता है कि जब पूर्ण स्थानांतरण हो रहा है तो कैसे, कैसे पूर्ण स्थानांतरण होगा, हाँ या ना, जल्दी बताओ। ये क्या है? स्थायी प्रभाव है, हाँ या ना? यानी कि यहाँ पर कार्बन कार्बन श्रृंखला में दो प्रकार के समूह जुड़ेंगे, एक तो इलेक्ट्रॉन दान करने वाले और एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाले। अब इस कार्बन श्रृंखला में यहाँ पर अगर इलेक्ट्रॉन दान करने वाला कोई समूह जुड़ गया, कार्बन को इलेक्ट्रॉन देने वाला कोई समूह जुड़ गया, तो वो होगा प्लस आई इफेक्ट, धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव। और वही इससे इलेक्ट्रॉन लेने वाला ग्रुप जुड़ गया तो क्या होगा? ऋणात्मक प्रेरणिक प्रभाव। ऐसा आपने आज तक की हिस्ट्री में कभी नहीं पढ़ा। ऐसा प्रेरणिक प्रभाव इन शॉर्ट वैल्यूएबल आपने आज तक नहीं पढ़ा। तो ध्यान कर लो कि प्रेरणिक प्रभाव क्या है भाई, जल्दी से देख लो भाई कि जहां इलेक्ट्रॉनों का पूर्ण स्थानांतरण होगा, स्थायी होगा, और जब इलेक्ट्रॉन कार्बन की तरफ जाएंगे तो होगा प्लस, कार्बन से लिए जाएंगे तो होगा माइनस। हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बेटा, यस और नो, हाँ या ना, जल्दी जल्दी जल्दी।
नेहा, जल्दी बताओ भाई सब बच्चे, अगर बात समझ में आ गई तो थम्स अप, थम्स अप। ये देखो ये बच्चे बातें कर रहे हैं यहाँ पर। एकता, आयुष, नीलम, वैशाली, चांदनी, इल्तुतमिश, तनुजा, सबको क्लियर? ऐसा आज तक आप हमेशा कंफ्यूज होते हो ना प्रेरणिक प्रभाव में, आज के बाद नहीं होंगे। होते हो ना? हाँ या ना? हाँ या ना? होते हो ना कंफ्यूज? हाँ या ना? चांदनी, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई, अब होंगे? आज के बाद क्या कभी प्रेरणिक प्रभाव आपको प्र-, प्रभावित करेगा? कभी आप डरेंगे इससे? सबको क्लियर? यस और नो? तनुजा, ओके, एक बार फिर से बता दीजिए। गौरव सिंह, अभिषेक कह रहे हैं मैम प्लीज एक बार रिपीट कर दीजिए। ओके, अब no confusion, no doubt, yes. चलिए इधर देखो बेटा, प्रेरणिक प्रभाव का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा, पूरा होगा, यानी दोनों इलेक्ट्रॉन एक साथ ट्रांसफर होंगे तभी तो वो स्थायी प्रभाव है। लेकिन कहाँ ट्रांसफर होंगे? तो कहा कि यदि यहाँ कार्बन की श्रृंखला में कोई समूह है, कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो वो ग्रुप यदि इलेक्ट्रॉन दे रहा है कार्बन को तो क्या होगा? प्लस आई। और कार्बन श्रृंखला से इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो कौन सा प्रभाव? माइनस आई। यस और नो? यस और नो? हाँ या ना? जल्दी बताओ बेटे। चलिए आ जाओ। अभी देखो सामने, इधर देखो बेटा बोर्ड पर, सामने बोर्ड पर देखेंगे सभी, कार्बन श्रृंखला है और इसमें OH लगा दिया, और एक कार्बन श्रृंखला है जिसमें क्लोरीन लगा दिया। तो यहाँ पर ये OH इसको इलेक्ट्रॉन दे रहा है और यहाँ से क्लोरीन इससे इलेक्ट्रॉन ले रहा है। तो बताओ ए और बी में कौन सा प्लस आई इफेक्ट है और कौन सा माइनस आई? जल्दी बताओ, कौन सा प्लस आई है, कौन सा माइनस आई है, जल्दी बताओ। अरे बताओ भाई, प्लस आई माइनस आई कौन सा होगा? ए और बी में जल्दी बताओ सभी बच्चे। क्या बात, वेरी गुड। रॉयल आसिफ का सही है। कृष्णा, अरे बताओ जल्दी भाई। फर्स्ट वाला प्लस आई, सेकंड वाला minus I. Krishna is right. क्या बात है, क्या बात है। Nikita, A plus B minus, क्या बात है, वेरी गुड बेटा। ये है प्लस आई और ये है माइनस आई। अब आज के बाद कंफ्यूजन होगा क्या? सबका क्लियर? सबका क्लियर? हाँ या ना? हाँ या ना? क्या बात है, अंकित के 100 में से 98 आए chemistry में, क्या बात है, वेल डन बेटा। सबका clear? Okay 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 okay, very nice very nice very nice, very good very good very good. सभी बच्चों का क्लियर? सभी बच्चे लाइक और शेयर तो कर ही नहीं रहे हो। आ जाओ अब जल्दी। अब अगला इफेक्ट आता है कौन सा भाई? इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट। इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट। सभी बच्चे ध्यान देंगे। यह जो प्रभाव है, यह जो प्रभाव है, ये डबल बॉन्ड और कार्बन की श्रृंखला जिसमें ट्रिपल बॉन्ड होते हैं उसमें पाया जाता है। ये अस्थायी होता है। क्या होता है बेटा? अस्थायी। क्यों? क्योंकि ये किसी इलेक्ट्रोफिलिक और न्यूक्लियोफिलिक के आने से ही प्रदर्शित होता है। कोई आक्रमणकारी अभिकर्मक आने से ही जो प्रभाव दिखाई देते हैं वो अस्थायी होते हैं। अब मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट का, ध्यान से सुनना। जैसे आप लोग घर पर अभी पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, अभी आप यूट्यूब पे क्लास देखते देखते क्या करते हैं पता है, थोड़ा सा कुछ और भी देख ली, कुछ रील्स भी देख ली, ऐसे भी करते हो, करते हो ना, रील्स देखना शुरू कर देते हो, तो उसमें क्या है, कोई डर नहीं है। वही तो वो कौन सा इफेक्ट है? अब पापा आ गए अचानक और पीछे से मारा दम, है ना, पीछे से फटाफट मारा कि क्या कर रहा है, पढ़ाई नहीं कर रहा तू, तो हम कहते हैं अरे पापा आ गए, तो पापा के डर से वापस पढ़ना शुरू। जैसे ही पापा गए किताबें उधर, फिर हमने पढ़ना बंद। पापा के आने से प्रभाव हुआ, जाने से प्रभाव खत्म। वो प्रभाव इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव कहलाता है। यस और नो? जल्दी बताओ बेटा, जल्दी बताओ बेटा, इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव समझ आया कि नहीं आया? हाँ या ना? जल्दी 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 बताएँगे सभी बच्चे। इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव कितने बच्चों का क्लियर हो गया? जल्दी से समझ आ गया, हाँ या ना? अरे सबके लिए बात, सब में अपवाद तो हर जगह होते हैं भाई, हैं। चले बेटे चले, समझ आ गया, ओके डन, सबको clear, okay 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 done. Electromeric प्रभाव क्या होता है? अस्थायी, आक्रमणकारी अभिकर्मक की उपस्थिति में दिखाई देता है और छोड़ने से हट जाता है। क्लियर, हाँ या ना? ओके ओके, तो ये कितने प्रकार का होता है इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट? इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट दो प्रकार का होता है। क्या बेटे? इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट धनात्मक, धनात्मक इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट और ऋणात्मक इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ, यस और नो? अरे बोलो भाई, यस और नो। सबको समझ आ गया, हाँ या ना? ओके आ जाओ बेटा। प्लस ई और माइनस ई, एक शॉर्ट ट्रिक बताती हूँ, शॉर्ट ट्रिक बताती हूँ। देखो इधर, ये बंद यहाँ और यहाँ प्लस। अब आक्रमणकारी इफेक्ट यही तो अटैक किया, तो क्या बन गया? आक्रमणकारी अभिकर्मक की ओर, तो क्या है, कौन सा इफेक्ट है, जल्दी बताओ। प्लस ई, वहीं पर आक्रमणकारी क्या भाई, दूसरे में क्या बेटे, आक्रमणकारी से क्या हो, जल्दी बताओ, जल्दी, दूर, हाँ या ना? अगर इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण वहाँ जहाँ आक्रमणकारी अभिकर्मक तो प्लस ई, आक्रमणकारी अभिकर्मक से दूर माइनस ई। हाँ या ना? थैंक यू बेटा, थैंक यू। बात क्लियर हो गई सभी को? प्लस ई माइनस ई सबको समझ में आया? अब एक शॉर्ट ट्रिक, जहाँ पर प्लस आई लगता है वहाँ पर माइनस ई होता है, जहाँ माइनस आई प्रभाव लगता है वहाँ प्लस ई प्रभाव होता है। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो भाई, जल्दी जल्दी जल्दी। हाँ या ना? क्लियर है सबका? Okay done, very nice, very nice बेटा। ये शॉर्ट ट्रिक था। इंडक्टिव इफेक्ट ऑलवेज किसके व्युत्क्रमानुपाती होता है? इलेक्ट्रोमेरी प्रभाव के। प्रेरणिक प्रभाव इलेक्ट्रोमेरी इफेक्ट के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्लियर? ओके ओके, सबका क्लियर है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। क्लियर? ओके ओके ओके। चलो बच्चों, अब आता है अगला इफेक्ट आता है आपका क्या भाई? अनुनाद प्रभाव। क्या आता है राजा? अनुनाद प्रभाव। अनुनाद प्रभाव, अनुनाद क्या होता है? सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे। अनुनाद यानी रेजोनेंस क्या होता है? सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे। कोई भी, कोई भी यौगिक, कोई भी यौगिक जब एक से अधिक, एक से अधिक संरचना, संरचना में प्रदर्शित होते हैं, प्रदर्शित होते हैं, तो यौगिक की, किसकी बेटा? यौगिक की इस या इन संरचनाओं को, संरचनाओं को अनुनादी संरचना कहते हैं तथा इस गुण को, इस गुण को क्या कहते हैं राजा? अनुनाद कहते हैं। हाँ या ना? ऐसी परिभाषा आपने आज तक कहीं पर भी किसी भी कोचिंग सेंटर या स्कूल में भी नहीं पढ़ी है, जितना इजी Doubtnut पर पढ़ाया जा रहा है। तो ध्यान से पढ़ो क्या कह रहा है ये। अनुनाद कुछ नहीं, कोई भी मॉलिक्यूल अगर एक से अधिक संरचनाओं पे रिप्रेजेंट होता है तो उसे हम क्या कहते हैं बेटे? क्या कहते हैं बेटे? एक से अधिक संरचनाओं में जब रिप्रेजेंट होता है तो उसे हम अनुनादी संरचना और इस गुण को यौगिक में पाए जाने वाले इस गुण को क्या कहते हैं? अनुनाद कहते हैं। It is clear everyone? Can you hear me? Everyone can you hear me? आप मुझे सुन सकते हैं? जल्दी बताइए। हाँ बेटे, अनुनाद के भी प्रकार होते हैं। अभी देखो, आपको ऐसे आंख बंद और खोलते हो जितना समय लगता है उतना अनुनाद समझने में समय लगेगा। विद इन वन सेकेंड, जितना तेजी से आपका हार्ट भी पंपिंग नहीं करता उतना उससे भी ज्यादा जल्दी आपको अनुनाद समझ में आएगा। तो देखो भाई, आया था ना, मैं कह रही हूं आज वो टॉपिक पढ़ाने वाली हूं जो आपको फोर मार्क्स पक्के करेंगे अनुनाद में। ये आज का टॉपिक चार नंबर का है भाई, आपको चार नंबर छापने हैं आज मात्र कितना? साठ मिनट में। साठ मिनट में मात्र चार अंक, बताओ इससे ज्यादा अच्छा क्या होगा? कुछ नहीं है बेटा। अनुनाद क्या होता है? कोई भी संरचना एक से अधिक रूप में होती है यौगिक की, तो उसे अनुनाद कहा जाता है। क्लियर? आ जाओ जी, अब आते हैं अनुनाद भी दो तरह के होते हैं बेटे। अनुनाद कितने तरह का होता है? अनुनाद भी दो तरह का होता है, प्लस और माइनस। बच्चों ध्यान दो, कोई भी प्लस, प्लस को हम क्या कहते हैं? धन, और माइनस को हम क्या कहते हैं? ऋण। हाँ या ना? यस और नो? प्लस को धन कहते हैं कि नहीं? प्लस को धन कहते हैं कि नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। प्लस को धन और माइनस को ऋण कहते हैं कि नहीं? अरे बताओ तो सही, यस ना? बिल्कुल। तो धनवान लोग धन का क्या करते हैं बेटे? दान करते हैं। धनवान लोग धनवान लोग क्या करते हैं बेटा? धन का दान करते हैं, हाँ या ना? अब आप लोग बहुत धनवान हैं, ठीक है, तो आप पैसा दान करोगे। वहीं पर मैं किसी एटम की बात करूं तो उस एटम के पास में इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे तो वो धनी होगा कि नहीं? हाँ या ना? जिस, जिस तत्व के पास, जिस यौगिक के पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा होते हैं वो इलेक्ट्रॉन धनी होता है। क्या होता है? इलेक्ट्रॉन धनी होता है। और जो इलेक्ट्रॉन धनी होता है वो इलेक्ट्रॉन का दान करता है। जो इलेक्ट्रॉन का दान करता है वो कौन सा प्रभाव दिखाता है? प्लस आर प्रभाव दिखाता है। कौन सा बेटा? अब देखो, अब ये योगेश को देखो तुम, देखो मैं क्या पढ़ा रही हूं, plus charge minus, plus R minus R, और ये बातें कर रहा है कि मैं कोई दूसरी आईडी से आया हूं। है? है? ये देखो इनकी बातें देखो तुम, हैं? हाँ जी, तुम्हें पढ़ना नहीं है? अरे ये कोई काम नहीं आएगी, ये सोना मोना कोई काम नहीं आएगा एक दिन। जिस दिन तुम कमाए नहीं करोगे ना, पैसे नहीं कमाओगे ना, जिस दिन यूं ही घूमते रहोगे सड़कों के ऊपर, तो ये सोना मोना है ना तुम्हारे साथी के साथ में चली जाएगी कि तुमने तो कुछ कमाया नहीं, यूट्यूब पर बातें करते थे तुम, और जो तुम्हारा दोस्त पढ़ रहा है ना वो तुम्हारे वाली को लेकर चला जाएगा एक दिन। धनवान लोग ही धन का दान करेंगे, सड़कों पर घूमने वाले नहीं। नालायक, एक दिन तुम्हारे साथ वाले चली जाएगी दूसरे के साथ, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे, फिर बैठे रहना तुम, आँसू बहाते रहना कि ये क्या हो गया। नालायक, पढ़ते तो हो नहीं, नालायक। इधर देखो, समझ में आया प्लस आर और माइनस आर का मतलब क्या होता है? धनवान लोग धन का दान करते हैं। जो जो तत्व या मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन का दान करेगा वो प्लस आर प्रभाव दिखाएगा, और जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा वो माइनस आर प्रभाव दिखाएगा। इट इज क्लियर? <clears throat> हाँ या ना? जल्दी बताओ फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी।
जल्दी बताओ भाई, बात समझ में आई? यस और नो? यस और नो? नालायक। ओके डन, पढ़ लो राजा, तुम्हारा जीवन सुधर जाएगा, वरना ऐसे ही घूमते फिरोगे फिर। लड़कियों के साथ भी ऐसा ही है, नहीं पढ़ोगे तो फिर कहोगे कि हम नौकरी, नौकरी कैसे करोगे तुम? पढ़ तो रही नहीं हो, यहाँ यूट्यूब पे बातें कर रही हो केवल। ओके डन, क्लियर है सबका। चलें जी, अब आपको बोर्ड पर देखो क्या दिखाई दे रहा है, ये उतार लिया सबने, इसका स्क्रीनशॉट मारो जल्दी जल्दी से स्क्रीनशॉट लो इसका फटाफट। उतार लिया, थम्स अप भेजो, अगर उतार लिया है तो थम्स अप भेजो भाई। ओके ठीक है, अब देखो इधर सामने बोर्ड पर प्लस आर प्रभाव दिखाने वाले कंपाउंड्स, ये एग्जाम में आएगा, टू मार्क्स का क्वेश्चन। प्लस आर दिखाने वाले समूह याद कर लेना बच्चों, it's a very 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 important, सब बच्चे याद कर लेना भाई, टू मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब प्लस आर कैसे होता है, सभी बच्चे ध्यान दो भाई। बेंजीन रिंग है बेटा, उसके ऊपर OH लगा हुआ है, बताओ ये इलेक्ट्रॉन धनी है या ऋणी? OH जो है वो क्या दिखाएगा, प्लस आर की minus R? Give me the answer बेटा। OH जो है वो क्या दर्शाएगा, प्लस आर की माइनस आर? जल्दी बताओ, OH क्या दिखाएगा, plus R. Abhinav is right, Pooja Mishra, Ankush, जल्दी बताओ, रूबी, स्टडी, जल्दी बेटे फटाफट, प्लस आर, बिल्कुल जी। अब सभी बच्चे ध्यान देंगे, आज से पहले यदि किसी भी बच्चे ने रेजोनेंस नहीं पढ़ा है तो वो बच्चा ध्यान कर लेना, एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक बात है रेजोनेंस की। अगर बेंजीन रिंग है और इस रिंग में इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं तो हमेशा बंध इस तरह टूटेगा और एरो का निशान ऐसे लगेगा, बंध टूटेगा बेटा और बंध टूटकर एरो का निशान यहाँ लग जाएगा। क्लियर?
जब भी कोई इलेक्ट्रॉन देता है, इलेक्ट्रॉन दान करता है तो बंध टूटता है बेटा। और वहीं पर यदि कोई इलेक्ट्रॉन इसमें से क्या करता है बेटे, लेता है, इलेक्ट्रॉन यदि बेंजीन रिंग किसी को दे रही है तो यहाँ पर बंध टूटकर क्या चार्ज आ जाएगा, प्लस, और यहाँ पर क्या चार्ज आएगा, माइनस। ये बात सभी बच्चे नोट करेंगे कि जब भी कभी बेंजीन रिंग में इलेक्ट्रॉन दिया जाता है तो रिंग पर कौन सा चार्ज आता है, माइनस। हाँ या ना? कितना चार्ज आता है, माइनस। और वहीं पर यदि रिंग में से इलेक्ट्रॉन दिए जाते हैं तो कौन सा चार्ज आता है, प्लस। आप सब जानते हैं धनवान लोग ही धन का दान करेंगे। प्लस चार्ज मतलब दान, माइनस चार्ज मतलब ग्रहण करना। हाँ या ना? आर का मतलब होता है रेजोनेंस बेटा। चले राजा, सबका क्लियर है, यस और नो? जल्दी बताओ जी, यस और नो, सबका क्लियर है? ज्योति जल्दी स्क्रीनशॉट लो, क्योंकि हमें रेजोनेंस और उसके बाद में एक हक्कल नियम जो कि आपके एग्जाम में आना है, इलेवेंथ के बच्चों के ईयरली एग्जाम में हक्कल नियम जरूर पूछा जाता है टू मार्क्स का, तो जल्दी करो। क्लियर है, यस और नो? ओके ले लिया, डन। तो चलिए भाई इधर सामने बोर्ड पर देख लेना सब बच्चे, मैं साइड में लिख रही हूँ, साइड में तुम्हें बता रही हूँ कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन दान कर रहा है इसका मतलब रिंग पर माइनस चार्ज आता है। वहीं पर यदि कोई इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, कोई इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है बेटे, रिंग में से ले रहा है, तो इसका मतलब रिंग पर क्या चार्ज आएगा राजा, प्लस चार्ज आता है। क्लियर है, यस और नो? जल्दी बताओ। क्लियर? तो देखेंगे सभी बच्चे ध्यान से कि रेजोनेंस कैसे होता है। आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है OH जो है वो प्लस समूह है, यानी कि प्लस आर दिखाई देता है। धनवान लोग धन का क्या कर रहे हैं बेटे, दान। तो ये इलेक्ट्रॉन का क्या करेगा, रिंग को दान करेगा। जैसे ही ये रिंग में इलेक्ट्रॉन दान करेगा तो रिंग पर क्या बंध बन जाएगा, डबल बॉन्ड, और ऑक्सीजन पर चार्ज प्लस। वहीं पर ये बंध टूट कर क्या हो जाएगा, रिंग पर कौन सा चार्ज, माइनस। यस और नो, ये बात सबको समझ आई या नहीं, जल्दी से बताओ, हाँ या ना?
क्लियर है सभी बच्चों को? हाँ या ना? क्लियर? ओके डन। अब देखो बेटा, ये माइनस है, माइनस मतलब इलेक्ट्रॉन। अब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पर ट्रांसफर होगा तो यहाँ से बंध फिर टूटेगा। तो जैसे ही टूटा तो क्या बना बेटे? सब बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे। यहाँ पर बंध बन गया, यहाँ से बंध टूटकर माइनस चार्ज, यहाँ फिर बंध, और ये डबल बॉन्ड OH। यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं है, नहीं है ना? हाँ या ना? जल्दी बताइए, यस और नो, जल्दी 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 बेटे। क्लियर है सबको? बात समझ में आ गई राजा? यहाँ या ना? जल्दी बताओ। It's a very very important topic. Two marks का क्वेश्चन छपा हुआ है आपके हाफ ईयरली और ईयरली एग्जाम में, बहुत कंटेंट आता है। क्लियर? आ जाओ बेटा। अब आप में से कई बच्चे ये भी सोच रहे होंगे कि मैम ये डबल दोनों तरफ एरो का निशान क्यों लगा रहे हैं? क्योंकि बेटा ये रिएक्शन जो होती है वो क्या होता है कि एक के बाद दूसरे में कन्वर्ट हो जाती है, राइट? यानी कि ये वापस इसमें बदल सकती है और ये इसमें बदल सकती है। इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से हमें ये दोनों स्थितियों में एरो का निशान लगाना पड़ता है। क्लियर है? हाँ या ना? जल्दी बताओ। यहाँ तक सबको क्लियर है बेटा? सबको क्लियर? ओके डन। चलते हैं आगे आराम से, क्योंकि आज रेजोनेंस जिसने सीख लिया जिंदगी भर का अनुभव एक साथ आ गया। रेजोनेंस हमेशा बेसिक से इलेवन में ही पढ़ाया जाता है, तो आज की क्लास मिस नहीं होनी चाहिए। क्लियर? आज ये रामबाण उपाय है अनुनाद सीखने का। आ जाओ बेटा जी। अब ये यहाँ से यहाँ गया बेटा तो ये टूट गया। चले आ जाइए, तो ये यहाँ पर बंद बन गया, अब यहाँ पर बन गया और यहाँ पर टूट गया, डबल बॉन्ड ओएच। हाँ या ना? जल्दी से बताओ, यस और नो, जल्दी जल्दी जल्दी। Clear? Very good, very nice, very nice. चलते हैं आगे। आगे देखो भाई, अब यहाँ से ये यहाँ आया बेटे और ये अपनी जगह से वापस। अब एक बात और ध्यान कर लेना, जब भी रेजोनेंस होता है तो एकांतर क्रम में द्विया बंध होते हैं। देखो यहाँ पर बंद है, फिर यहाँ नहीं है।
देख लो भाई, सबको समझ में आना चाहिए। यहाँ बंद है, फिर यहाँ है, फिर यहाँ, तो एक को छोड़कर डबल बॉन्ड आ रहा है ना। एकांतर क्रम में द्वितीय बंध उपस्थित होना चाहिए। साथ ही जब बंध टूटता है तो कौन सा प्रभाव होता है? अगर रिंग में इलेक्ट्रॉन आ रहा है तो प्लस आर और जा रहा है तो माइनस आर. हाँ या ना? सिंपल मेथड है। धनवान लोग धन का दान करते हैं और ऋणी लोग धन को ग्रहण करते हैं। क्लियर जी? यस और नो बेटा जी? क्लियर? तो आ जाओ जल्दी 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 फटाफट। बात समझ में आ गई? ये रहा। अब यहाँ पर बंद बन गया, यहाँ वापस सिंगल बॉन्ड होकर के क्या आ गया बेटा, वो अपनी स्थिति में आ गया। तो यहाँ पर आप तीन लाइन खींचेंगे। इन थ्री लाइंस का मतलब होता है इन सब का सार। सार क्या है राजा? सार है आपका इस तरह से राउंड बनाएंगे और आपके इन, इन पर कौन सा चार्ज घूम रहा है? माइनस चार्ज। और यहाँ पर भी कौन सा बंध घूम रहा है? द्वितीय बंध। और क्या नजर आ रहा है? OH। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी थम्स अप भेज दो भाई, अगर समझ में आ रहा है तो जल्दी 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 से बेटा फटाफट जल्दी आओ, जल्दी जल्दी जल्दी। ये बात सबको क्लियर हुई? रेजोनेंस सबको क्लियर हुआ या नहीं? हाँ या ना? जल्दी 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 बताओ। क्लियर है? डन है? समझ में आ गया रेजोनेंस सबको? ओके जी, okay okay, well done, very good. चलो आ जाओ। ये कौन सा प्रभाव है? प्लस आर प्रभाव, ठीक है, जिसमें इलेक्ट्रॉन कौन दे रहा है? वह समूह दे रहा है जो बेंजीन रिंग पर जुड़ा हुआ है। अब चलते हैं आगे। ऐसा कोई भी समूह दिखाई दे, ऐसा कोई भी विचित्र प्राणी तुम्हें पेपर में दिखाई दे तो वहां पर कौन सा प्रभाव नाचेगा? प्लस आर प्रभाव नाचेगा। अनुनाद का मतलब नाचना होता है, राइट? वहां पर कौन सा प्रभाव डांस करेगा? प्लस आर प्रभाव। क्लियर? डन। चलो जी आगे आओ फटाफट, अगला प्रभाव देखो, अगला डांस देखते हैं। कौन सा राजा? माइनस आर. माइनस आर मतलब ऋण, यानी किसी के सर पर बहुत सारा कर्जा है। अब उसे तुम कहो कि नाच के दिखाओ तो कैसे नाचेगा बेचारा, है ना? लेकिन फिर भी ये हिम्मत वाला है, इलेक्ट्रॉन देकर भी क्या कर रहा है? डांस कर रहा है, यानी रेजोनेंस दिखा रहा है।
तो प्लस और माइनस प्रभाव, minus M mesomeric effect, M भी कहते हैं, प्लस आर भी, minus R minus M plus R plus M, एक ही बात होती है, ठीक है। तो plus R minus R minus M का क्या मतलब होता है? अनुनाद तो है, पर अनुनाद में क्या है बेटे? यहाँ देखना सभी बच्चे ध्यान से, ये रही आपकी रिंग और रिंग में ये रहा आपके पास डबल बॉन्ड, और यहाँ पर आपने क्या लगा दिया गोपाला? NO2। क्या लगा दिया राजा? N double bond O O. Clear? हाँ या ना? दो दो चार दो छह, ये माइनस, और यहाँ पर दो तीन चार प्लस। यहाँ तक सबको क्लियर? हाँ या ना? जल्दी बताओ। अब यहाँ पर नाइट्रोजन पर क्या चार्ज है बेटा? प्लस चार्ज है। कौन सा चार्ज है गोपाला? नाइट्रोजन पर कौन सा चार्ज है बेटे? पॉजिटिव चार्ज है। पॉजिटिव चार्ज है मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी है। जब इलेक्ट्रॉन की कमी है तो क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन रिंग में से लेगा। ले लिया? हाँ या ना? जल्दी बताओ, हाँ या ना? तो यहाँ से बंद, ये यहाँ पर आ गया। तो यहाँ क्या हुआ? जल्दी दिखाओ, जल्दी जल्दी जल्दी। ये रहा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन गया तो इसके पास कमी, तो ये प्लस। अभी बताया था ना, जब रिंग में से इलेक्ट्रॉन कोई लेता है तो रिंग पर कौन सा चार्ज आता है? प्लस चार्ज आता है। क्लियर? ओके जी, ओके। यस और नो? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। तो अब देखो, यहाँ पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पर double bond nitrogen, single bond oxygen, single bond, यहाँ दो दो चार दो छह, ये माइनस, और यहाँ पर भी दो दो चार दो छह माइनस। हाँ या ना? जल्दी से बताओ, यस और नो। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी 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 जल्दी। सबका क्लियर है? सबको समझ में आ गया है? ओके जी, ओके। चले आइए जी, आप यहाँ पर इसको सहसंयोजक बंध से भी दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चले आइए, अब यहाँ पर बंद, यहाँ पर बंद, तो ये बंद यहाँ घूमकर आ गया। हाँ या ना? जल्दी से बताओ, यस और नो। क्या आया? यहाँ बंद, यहाँ पॉजिटिव चार्ज, यहाँ बंद, यहाँ nitrogen, single bond minus. Clear? आ जाओ जी। अब वापस क्या करेंगे? ये बंद यहाँ, ये क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पॉजिटिव चार्ज है। क्लियर है? ओके डन। तो यहाँ पर आया आपके पास क्या बेटा? बंद, यहाँ पर बंद, यहाँ charge positive, double bond N O क्लियर? हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। चले फिर यहाँ पर आया बेटे, सबका क्लियर है? तो वापस क्या होगा, यहाँ से ये यहाँ और यहाँ से ये यहाँ। क्या बन गया राजा? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। <clears throat> ये बंद, ये यहाँ, ये यहाँ, सिंगल बॉन्ड, हाँ या ना? यानी कि अगर अब आपको इसको लगाकर लिखना है तो आप क्या करेंगे बेटा, पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर भी डबल बॉन्ड, यहाँ पर भी डबल बॉन्ड, और कौन सा चार्ज, माइनस। ये है आपकी कौन सी संरचना, अनुनाद संकर। यस और नो, यस और नो, जल्दी से बताओ कितने बच्चों का क्लियर हो गया, जल्दी से बताइए यस और नो, जल्दी जल्दी जल्दी। सबका क्लियर है, सबको समझ आ गया? तो फटाफट थम्स अप भेजेंगे सभी बच्चे मुझे। <clears throat> जल्दी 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 से। तनुजा, अभिया, और कौन कौन है भाई, अभिषेक हैं, और कौन है अभी, वो गेमर जो भी नाम था, अभी एक नाम और था भैया का, है ना। तो जल्दी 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 फटाफट जल्दी से आ जाओ भाई, जल्दी से फटाफट उतारेंगे, जल्दी से इसको उतारो फटाफट। क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, लाइक करो। कर क्या रहे हो तुम, जल्दी से ले लो भाई फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। देखो बच्चे चले, जल्दी जल्दी भाई बच्चों फटाफट। मैम मैम मेरा नाम भी मैं सबका ही ले रही हूँ यार, कैसे बात कर रहे हो तुम, सबका लेती हूँ मैं नाम। जल्दी से फटाफट फटाफट क्लास को शेयर तो करो, तुम कर क्या रहे हो, है ना। मैं, मैं प्लस आर माइनस आर समझाने लगी, इतने में तुम लोग वाह अपने मजे में हो गए, है ना। योगेश, आर्या, आयुष, मुझे नहीं, मैं तो यही हूं, मुझे कहाँ जल्दी है, मैं तो यही हूं। तुम लोगों को जल्दी है, पता नहीं तुम कहाँ चले जाते हो, भाग जाते हो तुम क्लास छोड़ के, नालायक हैं। तुम्हारे पाँव में ना वो एक हमारे यहाँ कहावत है कि पाँव में ना जुत्ती पहनी रहती है तुम्हारे, तुरंत भाग जाते हो तुम, तुम्हें पकड़ा नहीं तुम चले गए। ऐसे थोड़ी होता है लाला, पढ़ाई करो भाई। एक बार और बताऊं? अच्छा माई एजुकेशन कह रहे हैं मैम एक बार और बता दीजिए प्लीज। कर दिया ना? अरे हाँ भाई। मैम क्रांति बैच के सभी बच्चों का क्लियर है। अरे क्रांति बैच के तो सब क्लियर हैं ही, क्योंकि वो मेरे बच्चे पढ़ने वाले हैं सब। ये बाकी बच्चे भी पढ़ लो राजा, तुम्हारा भविष्य भी थोड़ा सा सुधर जावे, हैं, चार चांद लग जाए उनमें, हैं। वन शॉट, अरे तुम पहले लॉन्ग शॉट, लॉन्ग तो पढ़ो, वन शॉट बाद में पढ़ेंगे। मैम वन शॉट कब देंगी आप? हैं, जल्दी करो तुम, जल्दी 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 आ जाओ इधर, जल्दी जल्दी, कुछ भी मतलब, नालायक बच्चे। इधर देखो बेटे, बोर्ड पे देखो सब बच्चे। प्लस आर कितनों को क्लियर है? सबका क्लियर है plus R? Education boy, Moni Singh, Shivam, Kajal, Ayush, सब बच्चों का क्लियर है? अच्छा 22 को शेयर कर दिया, रिपीट कर दो एक बार। अच्छा मिस्टर डेंटिस्ट कह रहे हैं कि एक बार, ओके। अरविंद कह रहे हैं कि मेरा क्लियर नहीं है मैम, हेमा का भी क्लियर नहीं है, ओके डन। इधर देखो सामने बोर्ड पर बेटा, कोई भी मॉलिक्यूल ऐसा जो प्लस आर में है, तो आपको सामने इसे विचित्र प्राणी दिखाई दे रहे हैं, ये सब विचित्र प्राणी दिखाई दे रहे हैं तुम लोगों को, दिखाई दे रहे हैं ना बेटा? चले ओके। तो यहां पर जितने भी आपको कंपाउंड दिखाई दे रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन धनी है, इलेक्ट्रॉन रिच, पैसे वाला है, इलेक्ट्रॉन से धनवान है, तो वो इलेक्ट्रॉन दान कर रहा है। जैसे ही उसने इलेक्ट्रॉन दान किया, जैसे ही उसने इलेक्ट्रॉन दान किया, दान करते ही ये बंध टूटा, और ये बंध टूटा तो रिंग में ही इलेक्ट्रॉन रहे, तो इलेक्ट्रॉन रहने का मतलब कौन सा चार्ज? अनिल शर्मा, बोर्ड पर देखो, बातें बाद में करना तुम, इधर देखो, रिंग में इलेक्ट्रॉन रहे तो प्लस चार्ज आया रिंग पर, minus charge, sorry minus charge आ गया, माइनस चार्ज आ गया। अब देखो कैसे घूमेगा, जब भी कभी बंध बनता है तो एरो का निशान बीच में लगता है, और जब भी बंध टूटता है तो एरो का निशान कोने पर लगता है। ध्यान देना, बंध बनता है तो इलेक्ट्रॉन कहाँ होते हैं? बंध बनता है तो एरो का निशान बीच में लगता है और बंध टूटता है तो एरो का निशान कहाँ लगता है राजा? कोने पर लगता है। बंध टूटता है तो एरो का निशान कहाँ? कोने पर। ये बारीकियाँ जो है ना बेटे, जीवन में बहुत काम आती है। <clears throat> क्लियर? चले, जब बंध टूटता है तो एरो का निशान कोने पर और बंध बनता है तो एरो का निशान बीच में आता है। देखो राजा, बंध बन रहा है, एरो का निशान कहाँ है? बीच में। बंध टूट रहा है, एरो का निशान कहाँ है? कोने पर। यस और नो, जल्दी बताओ। शिवानी मिश्रा, हेलो फ्रेंड्स, हैं? अरे पढ़ ले गोपाला, पढ़ ले बेटा। ये सिंपल बॉय कह रहा है, रूबी खाना खा लिया, खाना खा लिया मेरे बाबू ने, हैं? हाँ यही रह गया जीवन में तुम्हारे। ये थोड़े दिन ही खाना खाए हुआ पूछोगे तुम? ऑल क्लियर? ओके डन, सबको क्लियर? स्टडी इज इंपॉर्टेंट। चले, ओके डन, आ जाओ बेटा। ये सबको क्लियर है? थम्स अप भेजो, थम्स अप कि क्लियर है मैम? सभी बच्चे थम्स अप भेजेंगे, थम्स अप। चलो, थैंक यू सो मच। चलो भाई अनिल शर्मा जी, क्लियर है? यहाँ पर बंद बन रहा है, यहाँ टूट रहा है, तो एरो का निशान अब आपको क्लियर हो गया। अब तीन निशान, तीन, ती, ये तीन लाइन क्यों खींची है? क्योंकि ये क्या है, इन सभी अनुनादी संरचनाओं का क्या है बेटा, सार है। इसे इन्हें क्या कहते हैं? अनुनाद संकर कहते हैं। क्या कहते हैं राजा? अनुनाद संकर। ओके डन, यस और नो? से यस और नो? लव यू टू शिवम, पढ़ाई करो अभी, थैंक यू। चलिए यहाँ देखो, रिंग में से इलेक्ट्रॉन जा रहा है क्या? हाँ या ना? <clears throat> हाँ या ना बेटा? क्लियर? ओके ओके ओके, चलो जी, ये सबको क्लियर हो गया है तो थम्स अप भेज दीजिए एक बार फटाफट, फिर मैं आगे चलूं, मुझे अगला टॉपिक पढ़ाना है, बहुत इंपॉर्टेंट है वो। ओके ओके, ओके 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 ओके, चलो जी आओ बच्चों, अब अपना आता है अगला हक्कल नियम। हक्कल नियम क्या होता है, सभी बच्चे ध्यान देंगे। ये एग्जाम में टू मार्क्स का पूछा जाता है। इसके हम आज सारे वो एग्जाम्पल करेंगे जो 2011 से 2023 तक आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, वो सारे एग्जाम्पल हम अभी करेंगे। 2011 से 2023 तक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं हक्कल नियम पर, वो मैं आज सारे बताऊंगी पांच मिनट में। पांच मिनट में जिसको दो नंबर चाहिए वो तो पढ़ेगा, जिसको नहीं चाहिए वो ऐसे ही पूछेगा, रूबी तुमने खाना खाया, मेरे बाबू ने खाना खाया, बस यही पूछो तुम जिंदगी भर, कौन खाना खाता है कौन नहीं खाता है, पढ़ाई मत करो बस। डन। इधर आओ। हक्कल नियम कुछ नहीं है, बहुत ही सिंपल नियम है। क्या कि कोई भी रिंग, रिंग मतलब कोई भी वलय, अगर उस वलय में पाई इलेक्ट्रॉन, तुम लोग पाई तो सब जानते हो, द्विया बंध, द्विया बंध, अगर द्विया बंध इलेक्ट्रॉनों की संख्या छह, दस, चौदह, अठारह और बाईस अगर है, अगर है तो इसका मतलब वो हक्कल नियम की पालना करता है। सिंपल मेथड, कोई तामझाम नहीं, कुछ नहीं, बस कोई भी रिंग हो, उस रिंग में छह, दस, चौदह, अठारह और बाईस क्या हो, इलेक्ट्रॉन हो। अगर उसके पास इतने इलेक्ट्रॉन है इनमें से कोई भी, इट मींस वो मॉलिक्यूल, वो रिंग क्या करती है, हक्कल नियम का पालन करती। क्लियर है? यस और नो जल्दी से बताओ। कोई बात नहीं Abhishek Pandit, you don't worry बेटा, फिर भी आप लोग वो कहते हैं ना, डूबते को तिनके का सहारा, वही है, तुम अभी समझ लो तो भी तुम तिर जाओगे। ठीक है, यस और नो? ऐसा तो आपकी स्कूल में भी नहीं बताया होगा इतना शॉर्टकट।
चलें बेटा, ये सबको क्लियर हो गया। हक्कल नियम क्या होता है? जिसके अंदर 6, 10, 14, 18 और 22 इलेक्ट्रॉन मौजूद हो, वो क्या होते हैं? हक्कल नियम का पालन करते हैं। क्लियर है? ओके चलिए, ओके डन। आओ भाई आओ, जल्दी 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 जल्दी। क्लियर है? अब देखो सामने, आपके सामने एक हक्कल नियम कहता है कि यदि ये इतने इलेक्ट्रॉन है तो वो कंपाउंड एरोमेटिक है। क्या है भाई? एरोमेटिक, सुगंधित है, सुगंधित है, एरोमेटिक है। जितने भी परफ्यूम आते हैं, जितने भी आप परफ्यूम यूज करते हैं, वो सब क्या है बताओ जल्दी, एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक? एरोमेटिक सुगंधित होते हैं। अब बताओ जितने भी परफ्यूम आप लोग यूज करते हैं, आज तक मालूम था? आज तक मालूम था कि वो एरोमेटिक होता है या नॉन एरोमेटिक होता है? जल्दी बताओ क्या है? सभी सुगंधित पदार्थों में क्या होती है? एरोमेटिकता होती है, वो एरोमेटिक होते हैं। क्लियर? सबका क्लियर? आज पता चल गया ना कि ये क्या होते हैं, सबको मालूम चला ना एरोमेटिक। अब इधर सामने बोर्ड पर ध्यान देंगे सभी बच्चे, मैं जो पूछ रही हूँ वो बताएंगे। आपके सामने एक मॉलिक्यूल बना रही हूं, बताओ ये एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, ये क्या है? ये एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक है? जल्दी बताओ। कितने इलेक्ट्रॉन है इसमें? दो, दो चार, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन। हाँ या ना बताओ कितने हो गए? जोड़ो सभी, दो दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस। कितने इलेक्ट्रॉन है? दस पाई इलेक्ट्रॉन है। तो इसका मतलब ये क्या है? एरोमेटिक है। क्या है बेटा जल्दी बताओ? Aromatic. Non aromatic. King Khan क्या कर रहे हो तुम? नॉन एरोमेटिक कहां से हुआ? ये एरोमेटिक है। इधर सामने बोर्ड पर ये ऐसा क्वेश्चन है जो एग्जाम में आता ही है। क्या नाम है इसका? क्या नाम है? साइक्लो ऑक्टा टेट्राइन। बताओ ये एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक? जल्दी बताओ, ये क्वेश्चन आपके पेपर में छपा हुआ है। It's a very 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 important, ये आपसे पूछा ही जाएगा टू मार्क्स का। साइक्लोऑक्टाटेट्राइन क्या है, एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक? जल्दी बेटा बताइए क्या है ये, एरोमेटिक या नॉन एरोमेटिक? सभी बच्चे जल्दी बताएँगे। अरे ये जो एरोमेटिक बोल रहे हैं, इनके आँखें हैं कि बटन है? कर क्या रहे हो तुम? हैं? पढ़ लो गोपालो तो जीवन सुधर जाए तुम्हारा। है? क्या है ये? दो, दो चार, दो छह, दो आठ। देखो पीछे कहीं आठ नजर आ रहा है? कहीं आठ नजर आ रहा है? It's a non aromatic. Yes और नो? एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक समझ में आए कि नहीं सभी बच्चों को? क्लियर? चले बेटा, non aromatic, very good, nice. एक और क्वेश्चन जल्दी बताएँगे, बताओ इनमें ए और बी में कौन एरोमेटिक है, कौन नॉन एरोमेटिक है? जल्दी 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 जल्दी। दोनों में से कौन सा एरोमेटिक है, कौन सा नॉन एरोमेटिक है? जल्दी बताओ, give me the answer please, फटाफट। आदित्य सिंह राजपूत, बेटा ऐसे जो शायराना अंदाज तुम्हारा है उसकी तो तारीफ मैं क्या ही करूं, मेरे पास शब्द नहीं है, पर अभी जो मैं पूछ रही हूं उनका आंसर करो। ए और बी में कौन एरोमेटिक कौन नॉन एरोमेटिक? मैं पाँच गिन रही हूं, इतने में आंसर कर देना। One, two, three, four, Five. Time is over. दोनों नॉन एरोमेटिक। अरे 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 अरे, कहाँ से आए हो तुम, हैं ये विचित्र देश के विचित्र प्राणियों? दोनों नॉन एरोमेटिक है, नालायकों। दो और दो कितने होते हैं बेटे? चार। ये देखो, दो, दो चार और दो छह, ये क्या है? छह होते ही क्या होता है? जल्दी बताओ राजा, छह वाला क्या होता है? <clears throat> बस यही तो दिक्कत है, पढ़ते ही तो नहीं हो तुम। सोना बाबू मोना सोना ये करते रहते हो, आते हो बस पढ़ते नहीं हो। अरे थोड़ी तो अपने माँ बाप की भी कदर करो यार तुम, वो तुम्हें फोन देके बेचारे पढ़ा रहे हैं और तुम उनके पीछे क्या कर रहे हो, हैं? तुम्हें आइडिया है तुम क्या कर रहे हो? थोड़ा तो रखो कि हाँ भाई कुछ तो है। एक है नॉन एरोमेटिक और एक है एरोमेटिक। क्लियर? चले चले अभिषेक पंडित, क्लियर है? हाँ या ना? कोई बात नहीं है। चलो इधर, सबका क्लियर? एक और क्वेश्चन जल्दी से करके बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, सभी बच्चे फटाफट करके बताएँगे मुझे। बताओ जल्दी, एरोमेटिक नॉन एरोमेटिक, जल्दी जल्दी बताओ। दिया गया कंपाउंड एरोमेटिक है या नॉन एरोमेटिक? बता दो भाई, जल्दी से बता दो, अब तो समझ आ ही जाना चाहिए। दो, दो चार, दो छह, आठ, दस, बारह। क्या है ये? क्या है? नॉन एरोमेटिक। क्या बात है, वेरी नाइस, वेरी गुड। ये योगेश बेटा अभी भी एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक में कंफ्यूज हो क्या? है? अभी भी कंफ्यूज हो? ये नॉन एरोमेटिक है गोपाला, क्लियर है? यस और no? Okay okay, non aromatic. चलो सबा का क्लियर है, आदित्य सबका क्लियर, एरोमेटिक नॉन एरोमेटिक सभी बच्चों का क्लियर? ओके डन। तो हक्कल नियम क्या होता है? फोर एन प्लस टू बराबर पाई इलेक्ट्रॉन। यदि ये पाई इलेक्ट्रॉन सिक्स, टेन, फोर्टीन, एटीन, ट्वेंटी टू है तो ये नियम लागू होता है, अगर नहीं है तो ये नियम लागू नहीं होता। क्लियर जी? इंग्लिश में बोलूं, हम तो इंडियन है भाई, हम भारतीय हैं, हैं? हम तो इंडियन हैं, हम नहीं बोलते इंग्लिश। अंग्रेज चले गए, अपनी अंग्रेजी छोड़ गए, हम उसको ढोए ढोए घूम रहे हैं। हिंदी क्यों नहीं बोलेंगे हम? हिंदी बोलेंगे भाई, सब क्रिस्टल क्लियर है। Thank you so much Tanuja, thank you. Okay बेटा, सबका क्लियर? डिस्कशन किया पीछे, वो क्या था? हमने प्रेरणिक प्रभाव, इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव डिस्कस किया, उसके साथ ही हमने अनुनाद प्रभाव भी डिस्कस किया। प्लस आर माइनस आर क्या होता है, किस तरह से रिंग में इलेक्ट्रॉन घूमते हैं, वो सब हमने डिस्कस किए, राइट? तो जल्दी से फटाफट देखो बच्चों, ये गलत बात है, क्लास को शेयर नहीं कर रहे हैं आप लोग, है ना? क्लास को शेयर करो यार, तुम कर क्या रहे हो? नहीं बेटा, आज तो सात बजे ही होना था, नौ बजे कैसे? हाँ गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग एकता, अच्छा क्या बात है, लाइक कर दिया ma'am, okay okay okay. Prince, Anand, Suraj, Satvik Jeevan, Ekta, Abhinav Pandey, क्या बात है। चलो बेटे ओके डन, आ जाइए। शेयर भी कर दिया है, लाइक भी कर दिया है। Tanuja okay okay, thank you बेटा, थैंक यू। आ जाइए नीतीश कुमार, आइए। तो बेटा हमने ये सब तो डिस्कस कर लिया, अब हम पढ़ेंगे अतिसंयुग्मन क्या होता है। आप बच्चों ने ये नाम तो सुना है, पर एक्चुअल में इसका मीनिंग क्या होता है वो हम सबको बहुत ज्यादा गोल गोल घुमा देते हैं। सभी लोग जहां से भी हम पढ़ते हैं, सब लोग इसको इतना ज्यादा हाइपर कंजुगेशन को इतना हार्ड बना देते हैं, तो बच्चे इसे पढ़ना ही नहीं चाहता है। और एक्चुअल में hyper conjugation is the most of important part of organic chemistry, right? Neha Rao, रे, अरे वाह नेहा, क्या बात है, थैंक यू बेटा, जल्दी आओ। तो हाइपर कंजुगेशन क्या होता है?
हाइपर कंजुगेशन क्या होता है? कुछ नहीं होता। जब भी आपके पास कोई भी, सभी बच्चे ध्यान देंगे बोर्ड पर, हाइपर कंजुगेशन को एक और नाम से जाना जाता है जिसे हम कहते हैं, जिसका नाम है क्या? बेकर नाथन प्रभाव। कई बार एक नंबर का क्वेश्चन आता है, बेकर नाथन प्रभाव किसे कहते हैं? अतिसंयुग्मन को कहते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आता है, बेथर, बेकर नाथन प्रभाव किसे कहते हैं? हाइपर कंजुगेशन को ही कहते हैं। ये साइंटिस्ट के नाम पर लिखा गया है। क्लियर? उसके बाद बेकर नाथन प्रभाव होता क्या है? सिंपली हाइपर कंजुगेशन क्या होता है? अतिसंयुग्मन कुछ नहीं, वह होता है जिसमें कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होता है और इस डबल बॉन्ड के नजदीक अल्फा कार्बन और इसके पास अल्फा हाइड्रोजन होता है। वही यौगिक क्या करते हैं? बंधों का, बंधों में अनुनाद दिखाते हैं। क्या दिखाते हैं बेटा? बंधों में अनुनाद दिखाते हैं। हाइपर कंजुगेशन क्या होता है? जब द्विया बंध युक्त यौगिकों में क्या होता है? अनुनाद होता है, तो उसे ही, और वो अनुनाद में क्या मस्ट है? Alpha hydrogen. क्या मस्ट है बेटा? Alpha hydrogen. जिस यौगिक में अल्फा हाइड्रोजन है उसमें जब अनुनाद हो रहा है वही क्या कहलाता है? अतिसंयुग्मन कहलाता है। क्या कहलाता है? अतिसंयुग्मन कहलाता है। क्लियर? बात समझ में आई? हाइपर कंजुगेशन क्या होता है? कुछ नहीं, द्वियाबंध यौगिक में यदि अल्फा हाइड्रोजन मौजूद है तो अल्फा हाइड्रोजन में उपस्थित अनुनाद ही क्या कहलाता है? अतिसंयुग्मन कहलाता है। है ना इजी? हाँ या ना? जल्दी बताओ बेटा, हाँ या ना? बात समझ आई या नहीं? क्लियर हुआ या नहीं? ऐसा अतिसंयुग्मन आपने तो आज तक नहीं पढ़ा, ऐसा बेजोड़ तोड़ अतिसंयुग्मन का आप लोगों ने आज तक नहीं देखा होगा। यस और नो? इजी है ना हाइपर कंजुगेशन? शुभ सबनम, क्या बात है बेटा, क्लियर आ गया सबको? थम्स अप दिखा दो जल्दी से।
Okay, no doubt, no problem, thank you so much. Clear? इसका स्क्रीनशॉट सभी बच्चे ले लेंगे। मेल्टिंग पॉइंट सात्विक, जिस पर कोई भी ठोस पिघलना शुरू करता है, जैसे चार सौ अट्ठावन केल्विन ताप पर चीनी पिघलना शुरू करती है, वह उसका मेल्टिंग पॉइंट होता है। चले, बिल्कुल निकिता कह रही है पढ़ लो भैया, बाद में बातें कर लेना। ये भैया जो है ना, ये बातें ही कर रहे हैं। इधर देखो सामने बेटा, क्लियर? अब आओ देखो यहाँ पर आपको स्क्रीन पर डायग्राम नजर आ रहा है। ये रहा द्वितीय बंध, ये रहा द्वितीय बंध बेटा, है ना, और इसके पास में रहे ये अल्फा हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन। अब इनमें क्या होता है, यहां पर जो बंध में अनुनाद दिखेगा वही हाइपर कंजुगेशन होता है। कैसे, मैं दिखाती हूँ। इधर सामने बोर्ड पर देखेंगे सभी बच्चे, आपके पास C H two double bond या यूं कर दो C, इधर C, यहां H, यहां H, यहां भी H, यहां भी H, यहां भी H, यहां भी H। क्लियर है? हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और no. Double bond C H H, clear है? हाँ या ना, जल्दी बताओ। यहां पर बात समझ में आई सभी बच्चों को? यस और नो, क्लियर है? यहां देखो बेटा, अगर यहां पर आपके पास क्या हो, सी एच थ्री हो, अच्छा ये ये कर सकते हो आप, ये वाला जरा इजी लगेगा तुम्हें, दिख रहा है? हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो। सबको दिखाई दे रहा है? हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ, सबको दिखाई दे रहा है? अब देखो बेटा, सभी बच्चे बोर्ड पर देखेंगे, सभी बच्चे बोर्ड पर देखेंगे क्या होता है। आ जाओ, यहां देखो बेटा, यहां पर ये उपस्थित कार्बन और ये कार्बन, ठीक है, ये है अल्फा और ये है अल्फा हाइड्रोजन। अब इस बंध में यह बंध जो है वो यहां आता है, तो क्या होता है, सभी बच्चे ध्यान देंगे, H C H H C double bond C H H, और यहां क्या हो गया, H पॉजिटिव। हाँ या ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो। क्लियर? अब देखो बेटा, ये यहां से यहां पर आया, C H H H C C, यहाँ पर एच, यहाँ एच, यहाँ एच और पॉजिटिव चार्ज। फिर यहाँ सभी बच्चे ध्यान से देख लेना भाई, C H H H C, इधर आया, यहाँ तो क्या था, डबल बॉन्ड ही था, ठीक है, डबल बॉन्ड, ये तो डबल बॉन्ड दिख ही रहा है। यहाँ आ गया एच, यहाँ आ गया एच और यहाँ एच पॉजिटिव चार्ज। क्लियर? ये वापस यहाँ, ये वापस यहाँ, क्या बन गया, C H C H H H. अब आया यहाँ सी, इधर पॉजिटिव वापस आ गया, एच एच और ये एच। अब ये बंद यहाँ घूमा, हाँ या ना? जल्दी देखो, जल्दी जल्दी जल्दी, तुम्हें समझ में आना चाहिए। C H double bond C, H पर पॉजिटिव चार्ज, एच एच, यहाँ पर सी एच एच और ये भी एच। क्लियर? ये बंद यहाँ क्या बन रहा है बेटा, C H C H H और एच, यहाँ पर double bond C H H पर पॉजिटिव चार्ज एच, ये बंद यहाँ क्या बन गया, एच सी एच एच पर positive charge double bond C H C H H H. फिर ये बंद वापस यहाँ आया, क्या बन गई संरचना, H C H H C H C C H three C H positive. हाँ या ना, हाँ या ना बेटा, ये बात सबको समझ आई? जल्दी बताओ। आयुष, अंशु, जल्दी देखो। संदीप, बिना बंद का रेजोनेंस हो रहा है और कुछ नहीं हो रहा है, जल्दी देखो, बात समझ आ रही है? ये अमानत यादव, ये अमानत यादव कौन है? अरे पढ़ने दो भाई।
इधर देखो तुम, सामने बोर्ड पर देखो, देखो इधर, यहाँ पर हाइपर कंजुगेशन क्या होता है? कार्बन से जुड़ा हुआ दूसरा कार्बन जो अल्फा कार्बन है, ठीक है, हाँ या ना? अल्फा कार्बन है तो अल्फा कार्बन पर यदि हाइड्रोजन का बंध टूटता है तो ये क्या हो जाता है? ये एल्कीन हो गई और ये अल्फा हाइड्रोजन। अब ये क्या कर रहा है? इसका बंध यहाँ घूम रहा है, फिर ये यहाँ घूम रहा है, फिर ये यहाँ घूम रहा है। तो इस प्रकार का ये क्या है? बिना बंध का रेजोनेंस, बिना बंध का अनुनाद। क्या है बेटा ये? बिना बंध का अनुनाद। क्लियर है? हाँ या ना? चले प्लीज मुझे कोई बता दो कि ये कौन सा चैप्टर है। अरे भगवान, अरे थोड़ा तो तुम्हें दिमाग लगाओ भाई, ये कौन सा चैप्टर चल रहा है? आठवां चैप्टर नहीं चल रहा है? नहीं बेटा, नेटवर्क इश्यू है तो उसको सही हो जाएगा, तुम क्लास में बने रहो बस। चलें, इधर देखो सामने बोर्ड पर, ये अतिसंयुग्मन क्लियर हुआ या नहीं? अतिसंयुग्मन सबको समझ आया या नहीं? चले बेटा, Nitesh Kumar, no ma'am, okay. हाँ बेटा, ये संरचना एक ही कंपाउंड की है राजा। साइड हो जाओ, अच्छा साइड हो जाओ, स्क्रीनशॉट लो, फिर घर पे इसकी प्रैक्टिस करना। ओके चलो बेटा, ओके डन, आगे आ जाओ। ये देखो सामने आपके स्क्रीन पर ये रही एल्कीन, दिख रही है? ये रही एल्कीन, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन, हाँ या ना? एल्कीन के पास अल्फा कार्बन, तो ये अल्फा हाइड्रोजन। अब ये बंद घूम रहे हैं, देखो दिख रहे हैं, हाँ या ना? तो यहाँ कोई बंद नहीं है। फिर आगे आओ, फिर ये क्या हुआ, यहाँ वाला बंद यहाँ चला गया, यहाँ नहीं है। अब यहाँ वाला यहाँ आ गया, देखो यहाँ नहीं है। यस और नो? यस और नो? क्लियर? ओके, नीतीश कुमार का अब क्लियर हो गया है। नेहा रावत, तनुजा, योगिता, अमन, जल्दी बताओ, क्लियर? ओके ओके, सबका क्लियर? चलो भाई, ओके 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 डन, कोई बात नहीं बेटा, आ जाओ, चलते हैं आगे। अब आता है प्रतिक्रिया मध्यवर्ती। ये क्या है बच्चों? जो भी बच्चा ट्वेल्थ में है या जो भी बच्चा इलेवेंथ में है, वो बच्चे कोई भी रिएक्शन पढ़ते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास C H three C H three है, ठीक है, और आपने कोई भी एक्स लिया और उसके साथ अभिक्रिया कराई, तो ये एक्स यहां जुड़ेगा, C H three C H two X plus H plus निकल गया। कैसे ये रिएक्शन कैसे हुई, इसमें क्या-क्या बीच में योगा उत्पाद बना, क्या हुआ कि अभिक्रिया के दौरान बीच में क्या बना होगा कि ये रिएक्शन कंप्लीट हो गई। तो कहा जाता है कि जब कोई भी अभिक्रिया संपन्न होती है तो उस दौरान बंध टूटते हैं, पुराने बंध टूटते हैं और नए बंध बनते हैं। पुराने बंध क्या होते हैं? टूटते हैं और नए बंध बनते हैं। जब पुराने बंध टूटते हैं और नए बंध बनते हैं तो उस दौरान कुछ मध्यवर्ती बनते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? प्रतिक्रिया मध्यवर्ती। रिएक्शन के दौरान मध्यवर्ती बनते हैं। अच्छा सुनो, आपने घर में ही देख लेना, जैसे आपने क्या किया कि एक दूध लिया पात्र में और दूध को गर्म किया, गर्म करके उसमें चीनी डाली, ठीक है, फिर चाय भी डाल दी, डाल दी तो तुरंत चाय तो नहीं बनी होगी। पहले क्या हुआ, धीरे धीरे चाय चीनी में घुली, फिर चाय पत्ती उस दूध में घुली, धीरे धीरे रिएक्शन हुई ना। तो अपने पास बीच में एक बार समय आया जब चाय और चीनी दोनों इस दूध में घुल रहे थे, उसके बाद क्या प्राप्त हुई अपने को? चाय प्राप्त हुई। जो ये बीच में बना है दूध से चाय की प्रोसेस में, जो बीच में बना है उसे क्या बोलते हैं? मध्यवर्ती बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा जी? मध्यवर्ती बोलते हैं। यस और नो? यस और नो? जल्दी बताओ, हाँ या ना? जल्दी बताओ बेटा।
चाय रेडी है, बिल्कुल। हाँ, गरम चाय की प्याली हो, है ना? वो एक गाना आया था ना सलमान खान का, बहुत ही चला था, है ना? कोई उसको पिलाने वाली हो, है ना? वही है यहाँ। तो ये गरम चाय की जो प्याली है वो बिल्कुल रेडी है, ठीक है? पर ये रेडी हुई कैसे? बीच में कुछ तो रिएक्शन हुआ होगा। जो बीच में रिएक्शन हुआ वही बेटा जी मध्यवर्ती कहलाते हैं। बात समझ आई? यस और नो? चले जी, अदरक नहीं डाली। अच्छा अदरक वाली चाय पीनी थी, अरे यार गलती हो गई सर, सॉरी भाई सॉरी, है कान पकड़ डाले मैंने तो, ठीक है? बात समझ आई? यस और नो? चलो प्रिंस भट्ट कह रहे हैं, इट्स प्रिंस भट्ट कह रहे हैं मैम आप मेरी बात नहीं सुन रहे हो। अच्छा क्या बात सुनूं भाई, क्या कह रहे हो तुम बताओ? हैं हैं? अदरक के बिना भी चाय बनती है, ऐसा नहीं है कि अदरक चाहिए ही चाहिए, कुछ लोग बिना अदरक की चाय भी पीते हैं। ओके डन, क्लियर बेटा यहां तक सबको? ओके जी आइए अब चलते हैं आगे। अब ये प्रतिक्रिया मध्यवर्ती, इसमें सबसे पहले मध्यवर्ती बनता है कार्ब धनायन। बेटा कार्ब धनायन का मतलब होता है कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज, ठीक। अब ये कैसे बनता है मैम, कार्ब धनायन कैसे बनता है? सभी बच्चे ध्यान देंगे। कार्बन की श्रृंखला है, ठीक है, कार्बन की एक श्रृंखला है और इस श्रृंखला में ऐसा कोई भी मॉलिक्यूल हो जो इलेक्ट्रॉन इससे ले रहा हो तो क्या बनता है? कार्बन पर क्या चार्ज आएगा बेटा? पॉजिटिव। कार्बन इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो कार्बन पर क्या चार्ज आएगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। कार्बन से इलेक्ट्रॉन दे रहा है, धनवान लोग धन का दान करते हैं, तो कार्बन पर क्या चार्ज आता है? जल्दी बताइए, जल्दी बेटा, जल्दी बताओ क्या चार्ज आएगा? पॉजिटिव। क्लियर? कार्बन पर उपस्थित पॉजिटिव के कारण ही इस कार्बन को क्या कहते हैं? कार्ब धनायन कहते हैं, और इंग्लिश में इसे कार्बोकेटायन कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्बोकेटायन कहते हैं। क्लियर? कार्ब धनायन समझ में आया? हाँ या ना? हाँ या ना? एग्जाम में यह टू मार्क्स का क्वेश्चन आता है कि कार्ब धनायन का स्थायित्व बताइए।
क्वेश्चन आएगा, कार्बोकेटायन का स्थायित्व बताइए, तो आप कैसे बताओगे? कार्ब धनायन तो पता चल गया कि कार्बन से कोई इलेक्ट्रॉन लेता है तो वहां पर पॉजिटिव चार्ज कार्बन पर आता है, वो कार्ब धनायन होता है, ठीक बात है। लेकिन स्थायित्व कैसे? अब सुनो बेटा, मेरे पास रुपए की कमी हो गई, यानी कि मेरे पास, मैं कार्बन हूं, मैम क्या है, ब्लैक टी शर्ट पहना हुआ है तो मैं कार्बन हूं। अब मेरे पास पैसे की कमी है, ठीक है। अब मुझे बताओ कि मैं कैसे स्थायित्व करूंगा, मेरा स्थायित्व कैसे होगा? कोई मुझे पैसा दे दे जितनी मेरी जरूरत है तो मैं स्थायी हो जाऊंगी, हाँ या ना, यस और नो। यदि मुझे कोई पैसा दे दे तो मेरी जरूरतें पूरी और मैं स्थायी हो जाती हूँ, क्लियर है। तो यहां पर भी यही कहा गया कि यदि इस कार्बन पर कोई कोई ऐसा समूह जुड़ा हो, कोई ऐसा समूह जुड़ दो जो इसको क्या कर दे भाई, इलेक्ट्रॉन दे दे, यानी कि यहां पर प्लस आर या फिर प्लस आई वाले समूह, जैसे O H, O R, N H two, ऐसा कोई समूह यहां जोड़ दिया जाए तो यह कार्ब धनायन क्या हो जाता है, स्थायी हो जाता है। यदि यदि कार्बोकेटायन पर कोई इलेक्ट्रॉन दान करने वाला समूह जुड़ जाए तो वो क्या हो जाता है, कार्ब धनायन स्थायी हो जाता है। ऐसा आपने आज तक ऐसा तोड़ नहीं पड़ा है। पॉजिटिव चार्ज जो है वो कब स्थायी होगा? जब उसे कोई इलेक्ट्रॉन दान करेगा। हाँ या ना, यस और नो। ये एस के गेमिंग, बच्चों तुम पढ़ रहे हो बेटा, तुम लोग पढ़ रहे हो कि यूं ही टाइम पास कर रहे हो? हैं? सबके सब तुम लोग किन से लगे हो तुम्हें पता है? अभी क्लास बंद, तुम अपने घर और ये लड़कियां अपने घर। बेटा इनमें कोई आनी जानी नहीं है। क्यों नहीं पढ़ रहा है मुझे यही तो समझ में, तुम्हें क्लास नहीं लेनी, नहीं पढ़ना तुम्हें। मैं यहाँ चिल्ला चिल्ला कर गला फाड़ रही हूं और तुम्हें कोई मतलब ही नहीं है। फालतू की बकवास बातें तुम यहाँ कर रहे हो, तुम्हें पता चल रहा है कुछ? एक भी बच्चा, अमानत यादव, बेटा जिनको पढ़ना है ना उनको पढ़ने दो और अपने माँ बाप की तरफ देख लो भाई, वो तुम्हें क्या दे रहे हैं। सुबह शाम तक वो तुम्हारे लिए पूरे दिन काम करते हैं, ये सोचकर कि हमारा बच्चा पढ़ लिख कर अच्छा इंसान बन जाए, और तुम लोग यहाँ बैठकर क्या कर रहे हो? समझ तब आता है ना जब हम क्लास में ध्यान देते हैं। तुम तो ध्यान, तुम्हारा ध्यान तो सोना मोना पर है, हैं कि तुमने खाना खाया कि नहीं, तुम्हारे खाने में क्या बना। ये जो सोना मोना है ना, ये तुम्हें चुटकी दिखाकर यूं चली जानी है, काम नहीं आनी कभी। जीवन में अगर कुछ पाना है ना तो समय को अच्छी जगह इन्वेस्ट करो ताकि उसके रिटर्न्स अच्छे मिले तुम्हें। बिल्कुल भी शर्म नहीं आ रही है, पता नहीं कहां कहां से किस किस से बातें कर लें। अब किसी बच्चे ने बात की फालतू की इधर उधर, सब बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे। ये शबनम देखो यादव इस ये कह रही है तुम आर्या तुम कहां से हो? अरे पढ़ लो, नालायक बच्चे एक नंबर के। ते अच्छा तुम्हारी वाली हो भी गई, तुम्हारी वाली तुमने ले भी ली हैं, तुमने बना भी ली अपनी। नालायक। एक भी लड़की जो यहाँ पढ़ रही है ना वो तुम्हारे साथ तो एक के साथ भी नहीं जाएगी, क्योंकि तुमने सबने अपना अपना दिखा दिया है कि हम लोग क्या हैं। ना तो हम पढ़ते हैं ना कोई बात। जिंदगी जंग थोड़ी करनी है, टाइम पास कर रहे हैं तुम लोगों के साथ। चलो इधर, मैडम के सुंदर लगने से कुछ नहीं होना, पढ़ाई करो तुम, नालायक बच्चे। तो कार्ब धनायन पता चला बेटा, इसका स्थायित्व का क्रम देखो, इसके स्थायित्व का क्रम देखो बेटा। C H three C C H three C H three positive, तीन degree C H C H three C H C H three positive, C H three C H two positive. यहां पर तीन भाई इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, इट इज मोर स्टेबल। फिर दो डिग्री, फिर एक डिग्री। कार्बोकेटाइन में कौन ज्यादा स्टेबल होता है? एक डिग्री, दो डिग्री और तीन डिग्री। तो कहना तीन डिग्री सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि इसमें तीन समूह ऐसे जुड़े हैं जो इलेक्ट्रॉन दान करते हैं। चलें बेटा, बात समझ में आ गई?
चले बेटा, क्लियर? ओके डन। अब आ जाओ, अगला टॉपिक है कार्ब ऋणायन। कार्ब ऋणायन क्या होता है? कार्ब ऋणायन का मतलब होता है यदि कार्बन श्रृंखला में किसी भी कार्बन के साथ में कोई भी इलेक्ट्रॉन दान करने वाला समूह जुड़ा हो, यानी यहाँ पर जो ग्रुप जुड़ा हुआ है वो इलेक्ट्रॉन का दान कर रहा है। क्या कर रहा है बेटा जी? इलेक्ट्रॉन का दान कर रहा है, यानी ये जो ग्रुप है ये कार्बन को इलेक्ट्रॉन दान कर रहा है, जिसकी वजह से कार्बन पर क्या चार्ज आ रहा है बेटा? माइनस। क्लियर? कार्बन पर यदि माइनस चार्ज आता है तो उसे राजा क्या कहते हैं? कार्ब एनायन, कार्ब ऋणायन, कार्ब ऋणायन, या फिर क्या बोलते हैं? Carb anion. Clear? Yes और नो? यहां तक सबको क्लियर है? सभी को बात समझ आई है? हाँ या ना? यस और नो? चलें बेटा, चलें बेटा, बिल्कुल NEET से रिलेटेड है भाई ये। चलें अब बेटा, कार्बन पर जो माइनस चार्ज है, कार्बन पर यदि माइनस चार्ज है तो उसका स्थायित्व कैसे होगा? उसका स्थायित्व कैसे होगा? यानी यदि कार्बन पर ऋणावेश है तो कार्बन से ऐसे समूह जोड़ो जो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हो। फॉर एग्जाम्पल माइनस आर या माइनस आई वाले समूह जो क्या करते हैं? इलेक्ट्रॉन ग्रहण करते हैं। किससे? कार्बन से। कार्बन से इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं? ग्रहण करते हैं, तो वो माइनस चार्ज को क्या कर देंगे बेटा? स्थायित्व प्रदान कर देते हैं। क्लियर? अब ये कैसे होगा? यदि किसी कार्बन के साथ में, यदि किसी कार्बन श्रृंखला में क्या जोड़ दिया जाए बेटा, अगर सी डबल ओ एच समूह जोड़ दिया जाए तो ये हमेशा इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की वजह से माइनस चार्ज क्या हो जाता है? स्थायी हो जाता है। तो यहाँ पर स्थायित्व का क्रम क्या होगा? C H three C H two सबसे ज्यादा, C H three C H three C H C H three, C H three, C H three minus सबसे कम स्थायी होगा, यानी एक डिग्री सबसे स्थायी, दो डिग्री कम स्थायी, तीन डिग्री। यानी कि कार्बन पर यदि माइनस चार्ज हो तो एक डिग्री ज्यादा स्टेबल होता है, वहीं पर यदि कार्बन पर प्लस चार्ज हो तो तीन डिग्री सबसे ज्यादा स्थायी होता है। यहाँ पर यदि आप में कोई बारहवीं का बच्चा प्रेजेंट है, अगर वो बारहवीं का बच्चा पढ़ रहा है तो प्लीज यहाँ ध्यान देना कि अगर आपके पास S N one S N two जो हेलो एल्केन हेलो एरिन का जो चैप्टर है उसमें S N one S N two आएगा तो वहां पर कार्ब धनायन का स्थायित्व पूछा जाता है। सो ट्वेल्थ के बच्चों के लिए भी ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो पॉजिटिव चार्ज कब स्थायी होता है? जब कोई इलेक्ट्रॉन दान करता है। वहीं पर माइनस चार्ज कब स्थायी होता है? जब कोई इलेक्ट्रॉन कार्बन से ले जाता है। क्लियर है? यस और नो? थम्स अप भेजो जल्दी जल्दी जल्दी, सभी बच्चे जल्दी से बताएंगे यस और नो, यस और नो। बेटा थर्मोडायनेमिक्स पढ़ाएंगे, लेकिन अभी ऑर्गेनिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी NEET जेई के बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक्स। चलें चलें बेटा, सबको क्लियर? <clears throat> सभी बच्चों को ये टॉपिक समझ में आया या नहीं? थम्स अप भेजो भाई। ओके डन, सबका क्लियर है। Thank you so much, thank you. चलो बेटा, अब आता है अगला मुक्त मूलक। मुक्त मूलक को बेटा फ्री रेडिकल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्री रेडिकल भी कहते हैं। फ्री रेडिकल क्या होते हैं? एक बात छोटी सी बस और तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर, कि जब भी कोई भी कार्बन के साथ ऐसा समूह जुड़ा हो जिसकी विद्युत ऋणता कार्बन की विद्युत ऋणता के समान हो, यानी कि विद्युत ऋणता क्या हो? समान हो, समान विद्युत ऋणता वाले जो समूह हो कार्बन और ग्रुप की, तो वहां पर जब भी बंध टूटता है तो उस बंध में उपस्थित इलेक्ट्रॉन दोनों में बराबर बराबर बंट जाते हैं। जब किसी बंध को तोड़ने पर इलेक्ट्रॉन बराबर बराबर टूट जाते हैं तो बनने वाला नया उत्पाद क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? मुक्त मूलक कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? मुक्त मूलक कहलाता है। या यूं कहूं, जब किसी भी कार्बन के बंध का समांश विखंडन होता है, क्या होता है राजा? समांश विखंडन होता है, समांश विखंडन होता है, विखंडन होता है, तो वहां पर हमेशा क्या बनते हैं? मुक्त मूलक बनते हैं। इट इज क्लियर? हाँ या ना? जल्दी बताओ बेटा, यस और नो। सभी को बात समझ आई या नहीं? जल्दी से बता दो फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। सबका क्लियर है? ओके, मुक्त मूलक, ओके क्लियर। इससे अच्छा, इससे इजी कहीं नहीं। चले, फ्री रेडिकल सबको क्लियर हो गया। नाउ नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब आता है अभिक्रियाएं। भाई अभिक्रिया के बीच में बनने वाला तो पता चल गया, पर रिएक्शन कितने प्रकार की होती है ये तो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। बचपन इन सेंस आप नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। क्या नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा योगात्मक अभिक्रिया, विलोपन अभिक्रिया, प्रतिस्थापन और पुनर्विन्यास। What is the meaning in these type of reactions? What, क्या रिएक्शन का टाइप होता है? योगात्मक अभिक्रिया क्या होती है? बच्चों ध्यान से देखना, ट्रिक बता रही हूं, इससे इजी ट्रिक कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है? ट्रिक समझो क्या कहना चाहती है। ट्रिक कह रही है योगात्मक मतलब किसी भी अभिक्रिया में, किसी भी अभिक्रिया में अभिकारक का, अभिकारक के साथ, या यूं कह दो अभिकारकों का जुड़ना, किसी का जुड़ना क्या होता है? योगात्मक अभिक्रिया। क्लियर? बात समझ में आई? यस और नो? अब देखो, अब इनको देखो, रिंकू देवी हैं, भीम कुमार, नाम तो देखो इनके, नाम तो रामायण में से उठकर आए हैं, हैं, पर एक भी बच्चा नहीं पढ़ रहा है।
शबनम, तनुजा, अभिनव, पलक, अंशु, सूरज, ये केवल और केवल बातें करने आए नालायक सब के सब। और एक दिन तुम लोग इतना पछताओगे ना, फिर ये कहोगे काश उस समय मैडम पढ़ा रही थी और हम पढ़ लेते तो आज ये रोना ना होता। नोट्स तब मिलेंगे ना बेटा, पहले खुद को घसोगे तुम। नालायक पढ़ते ही नहीं है। इधर देखो सामने बोर्ड पर, गेहूँ के साथ गुण पिसता है तो गुण क्यों पिसता है? आजकल वो जमाना नहीं है। गाय दूध देती है, नहीं, निकालना पड़ता है दूध। डर के आगे जीत है, नहीं है, डर के आगे संघर्ष है, उसके बाद जीत है। पहले वाले पुराने कॉन्सेप्ट डजंट मैटर। लोगों ने कह दिया, हमने मान लिया, उसके पीछे का रीजन क्या है हमें नहीं पता। लोगों ने बोला, हमने माना, गाय दूध देती है, यस, नो, अपने आप थोड़ी देती है, निकालना पड़ता है। यस और नो? बात समझ में आई? यस और नो? चश्मा लगाइए ना मैम, क्या नाम है आपका, है? बस ये डायलॉग बाजी सीख लो तुम। ना लाइक डर के आगे मौत नहीं है, डर के आगे संघर्ष है भाई। डरोगे तभी तो तुम संघर्ष करोगे, उसके बाद जीतोगे चीजों को। बस लग गए, डर के आगे जीता तो डर के आगे जीत समझ ली। ऐसा नहीं होता है, पहले मेहनत करनी पड़ती है तब जाके संघर्ष होता है। चले इधर। और कई बच्चे पूछते रहते हैं ना, जब भी कोई भी बैच लॉन्च होता है ना, तुम में से कई बच्चे पूछते हैं मैम फ्री में नहीं है क्या, ये आप फ्री में नहीं पढ़ाओगे क्या? अभी क्या कर रहे हैं हम, अभी क्या कर रहे हैं हम, फ्री में पढ़ा रहे हैं ना। पर वो सही कहा है किसी ने कि जो चीज तुम्हारे पास है ना, तुम्हें उसकी कीमत नहीं है। कहते हैं ना, मैंने कई बार देखा है, तुम चैटिंग करते रहते हो ना यहाँ आपस में, तो बोलते हो केवल ये लोग तो बैच लॉन्च करते हैं, केवल पढ़ाते नहीं हैं, फ्री में पढ़ाओ अगर इतना ही है तो। हाँ जी, हम फ्री में भी पढ़ा रहे हैं, पर तुम पढ़ रहे हो?
मनी प्रॉब्लम किसी को नहीं होता, फुटपाथ पर रहने वाला व्यक्ति भी पढ़ लेते हैं, वो भी आईएएस आईपीएस ऑफिसर बनते हैं। गरीब कोई नहीं होता, गरीब होते हैं मन से, दिमाग से। तुम मन से कमजोर नहीं हो, पैसे से कमजोर होना चलेगा पर दिमाग से कमजोर नहीं होना चाहिए आदमी। नालायक बच्चे, एक भी बच्चा नहीं पढ़ रहा है। मेरे बाबू ने खाना खाया, ये चैटिंग चल रही है, बताओ शर्म आनी चाहिए। तुम लोग क्या कर रहे हो? Chemistry का इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके आने वाले भविष्य के बारहवीं क्लास का बेसिक है, उसे पढ़ने के बजाय तुम लोग ये डिस्कशन कर रहे हो यहाँ। वो एक सौ पांच रुपए लेते हैं ना, तो वहां पर बच्चे बेचारे वो पढ़ते भी हैं, तुम लोग भी पढ़ो। योगात्मक अभिकारक का क्या मतलब होता है? किसी भी अभिकारक का दूसरे के साथ जुड़ना। विलोपन का मतलब क्या होता है बेटा? जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो ध्यान दो भाई। विलोपन का मतलब होता है बेटा विलुप्त होना। विलुप्त का मतलब क्या होता है राजा? जो चीजें एक बार चली जाती हैं वो लौट कर कभी नहीं आती, अर्थात जो बंद में से टूट कर निकल गया, जो चीजें, जो परमाणु निकल गए, परमाणु का निकलना, इसमें क्या था? इसमें क्या है? जुड़ना। इसमें क्या है? निकलना। क्लियर? हाँ या ना? किंग खान, बिल्कुल बेटा सही बात है। एक रवि नाम का बच्चा है, उसको तो पता ही नहीं है वो बोल क्या रहा है, नालायक, पढ़ नहीं रहा है, ऊपर से बोल भी रहा है। चलें बेटा जी इधर आओ। प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होती है बेटा? प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन का मतलब होता है ए प्लस बी जब रिएक्शन करते हैं तो बी की जगह किसका आ जाना? ए का, और ए की जगह बी का आ जाना, यानी कि एक अभिकारक में से दूसरे का क्या हो जाना बेटा? एक स्थान से अपने स्थान पर दूसरे को ले आना। जैसे आपके पास यदि क्या है, इस प्रकार दो चीजें हैं, तो यहाँ पर इसकी जगह ये और इसकी जगह ये, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रतिस्थापन। रिमोट को पेन ने क्या कर दिया? उसके स्थान से हटा दिया। अभिकारकों में उपस्थित परमाणु को अपने स्थान से हटाना क्या कहलाता है? प्रतिस्थापन कहलाता है। यस और नो? क्लियर है?
क्लियर बेटा? दूसरे की जगह आ जाना, प्रतिस्थापन अभिक्रिया। वहीं पर पुनर्विन्यास क्या होता है राजा? पुनर्विन्यास का मतलब होता है कि जो भी अपने सामान घर का रखा हुआ होता है, तो हम लोगों की आदत नहीं होती कि अपने सामान को इधर उधर करने की, हाँ या ना? जैसे दीपावली आई, सामान तो सेट था, घर में आराम से सब जचा हुआ था, लेकिन फिर भी मम्मियाँ क्या करती है, उठाती हैं, फिर दूसरी जगह रखती हैं, फिर अगले साल दिवाली आई, फिर वहां से हटा के दूसरी जगह रखती है। तो ये क्या है? ऐसे ही किसी भी मॉलिक्यूल में परमाणु जो होते हैं उनका अरेंजमेंट बदलना क्या कहलाता है? पुनर्विन्यास कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? पुनर्विन्यास। समझ में आई बात? योगात्मक, विलोपन, प्रतिस्थापन और पुनर्विन्यास। तो सबसे पहले योगात्मक अभिक्रिया, सामने बोर्ड पर देखो, जैसे सी एच थ्री योगात्मक अभिक्रिया देख लो भाई, C H two double bond C H two, अगर इसमें हाइड्रोजन जुड़ जाए, यहां से बंध टूटा और बेटा यहां से H plus H minus, clear? ये बंध टूटा, एक पर माइनस एक पर प्लस, प्लस के साथ माइनस, माइनस के साथ प्लस, क्या बन गया? C H two, C H two H, C H two H. Clear? Yes और नो? समझ में आई या नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट, हाँ या ना? चले बेटा, ओके डन। इसे हाइड्रोजन जुड़ गई तो ये कौन सी अभिक्रिया हुई? योगात्मक अभिक्रिया। क्लियर? हाँ या ना? जल्दी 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 से बताओ, यस और नो। सबको समझ में आया तो thumbs up. Okay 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 done. आ जाओ भाई। विलोपन अभिक्रिया में क्या होता है बेटा? विलोपन अभिक्रिया में होता है मॉलिक्यूल अपनी जगह छोड़कर चला जाता है। जैसे आप लोग क्लास को छोड़कर भागते हो ना, वैसे ही ये भी होता है। C H two H, C H two B R, जो दुनिया से चले जाते हैं वो लौट कर कभी नहीं आते हैं। क्लियर? तो देखो सामने क्या आया, C H two double bond C H two, जिसमें से क्या रिमूव हो गया, एच बी आर। क्लियर? हाँ या ना? हाँ या ना बेटा?
विकास, सामने बोर्ड पर बेटा ध्यान दो, छोड़ो लोगों को, तुम पढ़ाई पे ध्यान दो बेटे, ठीक है? चलो जी चलो, जल्दी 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 जल्दी। ओके डन, ओके डन, आ जाइए इधर सामने बोर्ड पर, डन। अब देखो प्रतिस्थापन अभिक्रिया क्या होती है भाई बच्चों। प्रतिस्थापन का मतलब होता है क्या, जैसे C H three C L plus K O H, ठीक है। अब यहां से बंध टूटा, K plus O H minus, C H three plus C L minus. देखो राजा, प्लस के साथ माइनस और माइनस के साथ प्लस, क्या बना बेटा? C H three O H plus K O K C L. देखो बेटा यहां पर सभी बच्चे देखेंगे, ओ एच की जगह कौन आ गया? सी एल, और सी एल की जगह कौन आ गया? ओ एच। जगह बदल दी, हाँ या ना? बदल गई जगह। ऐसी अभिक्रियाएं क्या कहलाती है? प्रतिस्थापन अभिक्रिया। आएंगे, पहले ये पढ़ो फिर चैप्टर का वन शॉट भी लाएंगे। ओके, अब आती है अगली पुनर्विन्यास अभिक्रिया। जैसे C H three C H two C H two positive, right? हाँ या ना? हाँ या ना, जल्दी बताओ, सही है। अब देखो बेटा, यदि इसका H यहां आ जाए तो क्या होगा? C H three C H C H two, ये पॉजिटिव कहां गया? हाँ या ना? पॉजिटिव चार्ज यहां था, अब यहां से घूमकर यहां आ गया, तो ये क्या हो गया? पुनर्विन्यास। हाँ या ना? जल्दी बताओ, हाँ या ना? यस और नो राजा? रामजी मिश्रा बेटा क्या कर रहे हो? कृष्णा की दीवानी क्या कह रही है? बेटा बात समझ में आ गई सभी को? यहां तक सबका क्लियर है? यस और नो जल्दी बताओ। तो आपका ये चैप्टर भी खत्म हुआ। अब हम पढ़ेंगे अगला चैप्टर नया। तो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर जाना कि आपको अगला कौन सा चैप्टर पढ़ना है और आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी ये भी जरूर बता के जाना। कैसी लगी, मजा आया या नहीं, जल्दी बताओ।
जल्दी बताओ, मजा आया या नहीं? हाँ या ना? जल्दी बताओ बेटा, मजा आया या नहीं? अच्छा लगा? ओके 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 डन। चलो जी, मिलते हैं नेक्स्ट फ्राइडे को नए चैप्टर के साथ। आपको कौन सा चैप्टर पढ़ना है वो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर जाना, ताकि हम अगला चैप्टर आपके डिमांड के अनुसार ही लेकर आए। ठीक है जी, तो चलते हैं बच्चों, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, फालतू की बातें मत करो बेटा, ये तुम्हारा गोल्डन टाइम है। अगर ये हाथ से निकला तो सब कुछ गया, फिर कभी वापस लौट के नहीं आता समय। ओके चलिए जी, bye bye, take care, thank you so much, good night बच्चों, टेक केयर।